Hello students and welcome to our YouTube channel Delhi Institute for Civil Services. तो आज के हमारे इस लाइव स्ट्रीम में हम डिस्कस करने वाले हैं हमारे टेस्ट सीरीज का सेकंड पेपर, जो किसके ऊपर था, जो था मॉडर्न हिस्ट्री और जुलाई 22 करंट अफेयर्स के ऊपर। तो आज हम इसका डिस्कशन करने वाले हैं। आज हम ये सारी चीजें देखने वाले हैं कि इनका सोल्यूशन क्या होगा, कैसे होगा, और उसी के साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि जो टिपिकल क्वेश्चंस थे उनको किस तरीके से हमें डील करना था, कौन से छोड़ने थे, कौन से अटेम्प्ट करने थे और कौन से में हमें रिस्क लेना चाहिए था। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा ये आज का लेक्चर। अभी जो भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बता दें कि हम यहाँ पे जुड़ चुके हैं। ठीक है, चलिए फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और फर्स्ट क्वेश्चन जानने की कोशिश करते हैं। Which of the following statement is correct about the Quit India movement? Quit India movement के बारे में कौन-कौन सी चीजें सही हैं उसके ऊपर जानकारी लेते हैं हम। To suppress Quit India movement martial law was not imposed by the British. तो पहला जो क्वेश्चन है, पहला जो स्टेटमेंट है, उसके अंदर एक चीज आप ध्यान दीजिए कि क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान वैसा एटमॉस्फेयर बन गया था कि क्या है, मार्शल लॉ लगा दिया गया है, बट एक्चुअली में मार्शल लॉ एप्लीकेबल नहीं था। वहां पे, वहां पे मार्शल लॉ एप्लीकेबल नहीं था, माहौल वैसा बन गया था, हमें लग रहा था कि मार्शल लॉ है। तो पहला स्टेटमेंट तो करेक्ट है। Gandhi ji to condemn their fused violence of the refused, sorry यहां पे लिखते वक्त इन्होंने गलती कर दी, refused to condemn violence, this is also right, क्योंकि गांधी जी को लगा कि ये जो वायलेंस हो रही है उससे ज्यादा बड़ी तो वायलेंस ब्रिटिशर्स कर रहे हैं, जो स्टेट है स्टेट वायलेंस कर रहा है, तो दोनों स्टेटमेंट सही हैं। Third, it initially started as rural revolt marked by boycotts and picketing. Actually ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि रूरल बैकग्राउंड से ये चीज शुरू नहीं हुई थी। ये चीज कहां से शुरू हुई थी? ये चीज शुरू हुई थी अर्बन बैकग्राउंड से, ठीक है। And then later on it went to rural background. ये स्टार्टिंग में ही रूरल बैकग्राउंड में नहीं थी, तो ये चीज यहां पे आपको ध्यान देनी है, अर्बन बैकग्राउंड से चालू हुई। डी ऑप्शन आता है नन ऑफ द अबव। अब यहाँ पे ऑप्शन में, क्वेश्चन में फ्रेमिंग में गलती हुई है, यहाँ पे अगर नॉट करेक्ट होता तो ऑप्शन सी सही रहता। सो ये क्वेश्चन के अंदर दिक्कत है, इस क्वेश्चन को स्क्रैप करना पड़ेगा। चलिए आगे चलते हैं और दूसरे क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। So the second question is, in the context of Jallianwala Bagh, arrange the following in the chronological order of happening. सबसे पहले क्या हुआ? तो सबसे पहले रोलेट एक्ट पास हुआ, ये रोलेट एक्ट से ही सारी चीजें शुरू हुई। सबसे पहले रोलेट एक्ट पास हुआ और उसके बाद क्या हुआ, arrest of doctor Satyapal and doctor Saifuddin Kitchlew, ठीक है। उसके अगला पॉइंट कौन सा है, formation of disorders inquiry committee, Tagore renounced his knighthood. तो इसके अंदर ये सेकंड पे आएगा क्योंकि उस समय पे गांधी जी भी कहां जा रहे थे, पंजाब जा रहे थे, उन्हें भी वापस लौटा दिया गया। अरेस्ट हुआ, अरेस्ट किसका हुआ, अरेस्ट हुआ डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू का। उसी के प्रोटेस्ट के लोग लिए लोग इकट्ठा हुए थे। उसमें से कुछ लोगों को मालूम था कि इस चीज के लिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं और बाकी लोग जो हैं वो वहां पे ऐसे ही सम्मिलित हो गए और हमारे सामने बड़ी ही त्रासदी हो गई जो थी जलियांवाला बाग। यहाँ पे ये आएगा सेकंड में। फिर उसी चीज को लेते हुए क्या किया, टैगोर ने नाइटहुड को रिनाउंस कर दिया। जलियांवाला बाग के बाद भी ये लोग रुके नहीं, रात को बहुत ज्यादा एट्रोसिटीज हुई वहां पे, ठीक है। जलियांवाला बाग तो हुआ ही हुआ, उसके बाद उस रात को बहुत ज्यादा एट्रोसिटीज हुई। नेक्ड परेड कराई गई, मतलब कपड़े उतरवा दिए गए इंडियंस के। उसी के साथ इंडियंस के घर पे जो पंखे लगे थे वो उतरा के यूरोपियंस के घर पे लगा दिए गए। परेड करवाई गई, बांध के परेड करवाई गई, इस तरीके का काम किया उन्होंने। और इसी चीज के खिलाफ प्रोटेस्ट करते हुए क्या कहा, टैगोर ने कहा कि मैं अपना नाइटहुड जो है रिनाउंस करता हूं, नाइटहुड छोड़ता हूं। जो उन्हें सर का टाइटल देता था वो उन्होंने रिनाउंस कर लिया। फिर उसके बाद जो है ये यहाँ पे कमिटी स्टैब्लिश हुई, ये चौथे पे हुआ। तो इसका करेक्ट क्या होगा, तो इसका करेक्ट रहेगा 1 2 4 3। So option C will be the right option. C option जो है वो सही ऑप्शन है, ये इसकी सही क्रोनोलॉजी है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं और अगले क्वेश्चन को समझने की कोशिश करते हैं। Which of the following represents the demand made by the Gandhi ji to government before civil disobedience movement? आप सबको मालूम है कि गांधी जी ने 11 डिमांड्स रखी थी, ठीक है। अब ये कुछ फैक्चुअल चीजें हैं जो ऑब्वियसली आपको याद रखनी पड़ेंगी, बाकी जो चीजें हैं वो क्रोनोलॉजी के अनुसार हम समझ लेते हैं, एक हिस्ट्री को स्टोरी की तरह समझ के याद कर लेते हैं, बट उसके साथ साथ ये कुछ चीजें हैं जो हमें फैक्चुअली भी याद रखनी पड़ेंगी, जिसके अंदर reduction in land revenue by 50%, this is right. Popular control over issues of firearm license, this is also right. Third, introduce protection of nascent steel industry, ये ये जो है ये चीज गलत है, तो इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन 1 एंड 2 ओनली। इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए 1 एंड 2 ओनली, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को समझने की कोशिश करते हैं। Which of the following were the causes of 1857 revolt? Interesting है। The British policy of Pax Britannia, अब पहले पुराने जमाने में क्या हुआ था, हुआ करता था, एक रेगुलर आर्मी हुआ करती थी जो तो राजा के साथ रहती थी, उसके साथ लड़ती थी। बट कई बार क्या है, हमें और ज्यादा सोल्जर्स की जरूरत पड़ती थी, तो कुछ ऐसे ग्रुप्स हुआ करते थे, ट्राइबल ग्रुप्स हुआ करते थे, थग्स हुआ करते थे, जो उस राजा के साथ जुड़ जाते थे, उस राजा की आर्मी के साथ जुड़ जाते थे। कौन से अश्योरेंस के ऊपर? इस अश्योरेंस के ऊपर कि अगर राजा युद्ध जीत जाता है तो हमें प्लंडर करने का अधिकार दिया जाएगा। लेटर ऑन ये क्या हुआ, धीरे धीरे सारा काम जाता रहा इनका, और ये बन गए वहां पे लुटेरे, ये लूट करने लग गए। और इसी के खिलाफ क्या है, ब्रिटिशर्स ने बहुत ज्यादा अपनी पॉलिसी स्ट्रिक्ट कर दी। और लेटर ऑन जब 1857 रिवोल्ट आया तो इन सबको लगा कि अब हमें रिवॉल्यूशनरी बनने का एक काम मिल रहा है, हमें वो एक पद मिल रहा है, तो उन्होंने बोला चलो ठीक है, हम इस चीज को ले लेते हैं। तो ये पहला स्टेटमेंट राइट है। The religious disabilities act 1850, अब इसके अंदर क्या था आपको समझने की कोशिश करनी है कि पहले एक चीज हुआ करती थी कि अगर कोई इंसान अपना धर्म बदल देता है तो उसे प्रॉपर्टी नहीं मिलेगी अपने पिताजी की जो भी है। बट रिलीजियस डिसेबिलिटीज एक्ट 1850 ने क्या किया, ये चीज सामने रख दी कि अगर अब कोई इंसान अपना धर्म भी परिवर्तन कर लेता है, अपना धर्म चेंज कर देता है, फिर भी उसका अधिकार रहेगा अपने पिता की प्रॉपर्टी के अंदर। तो ये चीज क्या थी, ये एक इंटरवेंशन नहीं था हिंदुइज्म के अंदर, तो उन्हें ये चीज गलत लगी। Post office act, post office act आने से पहले क्या था कि जो सोल्जर्स हुआ करते थे, जो आर्मी मैन हुआ करते थे, उनके ऊपर किसी भी तरीके की बंदिश नहीं थी कि उन्हें जो है पे करना पड़ेगा, pay for what, post. But now this was changed, अब इसे चेंज कर दिया गया। अब कोई भी सोल्जर्स हैं उन्हें भी जो है पे करना पड़ेगा, उसके बाद ही वो कोई चीज पोस्ट कर पाएंगे। तो तीसरा भी एक रीजन बना उस चीज का। जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट 1856, ये भी चीज सही है क्योंकि आप सबको मालूम है कि हिंदुइज्म के अंदर पुराने जमाने में एक मान्यता थी कि अगर आप समंदर पार करके चले जाते हैं, अगर आप दरिया के उस पार चले जाते हैं तो आप अपना धर्म खो देंगे, ठीक है। तो ये चीज काफी एक गहराई से जुड़ी हुई थी हमारे साथ, वो यहाँ पे चेंज कर दी गई। यहाँ पे कहा गया कि अगर कोई भी ब्रिटिश आर्मी को ज्वाइन कर रहा है, उसे जहां बोला जाए, जिस समय बोला जाए, उसे सर्व करना पड़ेगा और उसके ऊपर किसी की तरह का वो किंतु परंतु नहीं कर सकता। सो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन डी, 1, 2, 3 एंड 4, चारों के चारों ऑप्शन यहाँ पे सही हैं। I hope आपको ये चीज क्लियर हो गई होगी। चलिए आगे चलते हैं और अगले क्वेश्चन को समझने की कोशिश करते हैं। Consider the following statements regarding dual system of administration introduced by Robert Clive. जी हाँ, रॉबर्ट क्लाइव ने जो डुअल एडमिनिस्ट्रेशन का सिस्टम लाया उसके बारे में यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। सबसे पहले क्या बताया गया, it was introduced as a solution of political tangle in the Awadh state. Awadh में था कि कहां था, कौन बताएगा? कमेंट सेक्शन में बताइए, क्या ये अवध स्टेट राइट है, और अगर राइट नहीं है तो इसकी जगह क्या होगा? अगर अवध स्टेट राइट नहीं है तो इसकी जगह क्या होगा?
अगर तो इसका आंसर बंगाल, वेरी गुड। इसका आंसर क्या रहने वाला है? बंगाल रहने वाला है, बहुत सही। दूसरी चीज, दूसरा स्टेटमेंट हम देखते हैं, It granted Diwani functions to the rulers, ruler and Nizamat functions to the company. ठीक है, दूसरा यहां पे क्या बताया, दीवानी फंक्शन किसको दे दिए गए? दीवानी फंक्शन रूलर को दे दिए गए। जी नहीं, ऐसा नहीं था, निजामत फंक्शन दिए गए थे। कौन से फंक्शन? जो एडमिनिस्ट्रेशन के रिलेटेड फंक्शन है वो दिए गए थे, बाकी नहीं दिए गए थे। और जो दीवानी थे मतलब रेवेन्यू रिलेटेड थे वो कंपनी को दे दिए गए। तो यहाँ पे स्टेटमेंट को चेंज कर दिया गया है, यहाँ पे मिक्स कर दिया गया है। जो एक्चुअली रूलर के रिगार्डिंग होना चाहिए था वो कंपनी के रिगार्डिंग दे दिया है, और जो कंपनी के रिगार्डिंग होना चाहिए था वो किसके रिगार्डिंग दे दिया है, वो रूलर के रिगार्डिंग दे दिया। Third, it was abolished by Warren Hastings. जी यहाँ दिस इज राइट। अब यहाँ पे अगर आपको तीसरा मालूम भी नहीं है कि उसे किसने अबॉलिश किया किसने नहीं किया, तो भी आपको पहले दो तो एकदम क्लियरली मालूम है कि नहीं कि ये पहले दो गलत स्टेटमेंट है, तो डायरेक्टली एलिमिनेट करो। जहां वन और टू दिए गए हैं उन सबको हटा दो। तो यहाँ पे टू दिया गया है ये हट जाएगा, यहाँ वन दिया है ये हट जाएगा, यहाँ वन दिया है ये हट जाएगा। तो सीधा आपका ऑप्शन आ जाता है सी। कभी भी डायरेक्ट आंसर खोजने की कोशिश मत करो। Again and again I say that to you कि अगर आप आंसर खोजने की कोशिश करेंगे तो आपको दिक्कत हो जाएगी, गलती होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। पहले जो गलत है उन्हें आप साइड में निकाल दो, उन्हें बाहर निकाल दो। ये चीजें क्लियर हुई?
चलिए आगे चलते हैं और अगला क्वेश्चन समझते हैं। Consider the following statement regarding Dadabhai Naoroji. Dadabhai Naoroji, he founded East India Association in London with the aim of putting across the Indian point of view before the British public. जी हाँ, ये चीज सही है, ये चीज बताई गई थी। उनका एम एंड ऑब्जेक्टिव क्या था लंदन में इस ऑर्गेनाइजेशन को एस्टेब्लिश करना, उसके पीछे ये था कि ब्रिटिश पब्लिक जो है, वहां के जो लोग हैं, इन्फ्लुएंशियल लोग हैं, उन्हें बताया जाए कि इंडिया के अंदर परेशानी क्या चल रही है। He was elected as the president of Indian National Congress only once. जी नहीं, ये स्टेटमेंट गलत है। उन्हें सिर्फ एक बार नहीं, उन्हें तीन बार नियुक्त किया गया था और जो थर्ड टाइम किया गया वो तो बहुत इंपॉर्टेंट रीजन के थ्रू किया गया था। तो एक तो 1886, एक 1893 और एक 1906। तो ये जो 1906 वाला दौर था, इस समय पे extremist as well as extremist के साथ साथ मॉडरेट्स दोनों एक दूसरे के सामने आ गए थे। तो दादा भाई नारोजी कैसे थे, उसकी उनकी सब रिस्पेक्ट करते थे और उस रिस्पेक्ट के चलते मॉडरेट्स ने क्या किया, मॉडरेट्स ने सामने रखा कि हम दादा भाई नारोजी को प्रेसिडेंट बनाना चाहते हैं और उसे कोई भी मना नहीं कर पाया, कोई भी उस चीज को मना नहीं कर पाया। ठीक है। He started a newspaper called Voice of India. Voice of India का नाम का न्यूज़पेपर जो है उन्होंने स्टार्ट किया। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन कौन सा होगा, यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा 1 एंड 3 ओनली। तो इसका राइट आंसर है सी। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं और अगला क्वेश्चन समझते हैं। Question number 7, consider the following statement regarding Udyami Bharat programme. It is an initiative of the Ministry of Micro Small and Medium Enterprises. जी हाँ, सही चीज है। उद्यमी ये जो प्रोग्राम बनाया गया है ये किसके लिए बनाया गया है, एस एम एस ई के लिए, एमएसएमई के लिए, sorry. Under the programme Mudra Yojana, Sphurti, emergency credit line guarantee scheme were launch. तो यहाँ पे दोनों statement both 1 and 2 are right. ठीक है। Consider the following statement, electromagnetic aircraft launch system is used in launching an aircraft from the deck of naval aircraft carriers. Now this is right. ठीक है, आप ये देखिए कि आप कितना बड़ा रनवे बना पाएंगे। ठीक है, उसकी एक लिमिटेशन बन जाएगी। जब आप एयरक्राफ्ट कैरियर, वो शिप जो है बड़ा, उसके ऊपर से आप एयरक्राफ्ट को लॉन्च करते हैं तो कितना बड़ा रनवे बना पाएंगे, उसकी एक लिमिटेशन आ जाती है, इसलिए इस सिस्टम को यूज किया जाता है। EMALS use both steam power and linear induction force to catapult the aircraft and launch it. यहां पे दोनों नहीं होते, एक साथ नहीं होते, मतलब और होता है, या तो ये वाले सिस्टम से फंक्शन करता है या ये वाले सिस्टम से फंक्शन करता है। दोनों सिस्टम एक साथ इंप्लीमेंट हो ऐसी चीज जरूरी नहीं है। ये चीज यहाँ पे सेकंड स्टेटमेंट को गलत कर देता है। अगर यहीं पे एंड की जगह और दिया होता तो वो राइट हो जाता। ठीक है, आईएनएस विशाल, ठीक है, आईएनएस विशाल नहीं है, विक्रमादित्य है, तो ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग हो गया। सो कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही रहा? इसमें सही रहा सिर्फ one, only one. So option A is right, that is only one.
Consider the following statement about kai red weaver ant. ये चीज क्या कहते हैं, अब इसको समझने की कोशिश करते हैं। Kai are recognised as biological control agent in tropical crops. This is right. ये जो एंट है, ये जो है, ये बहुत ही ज्यादा एग्रेसिव होती हैं। अगर इनकी टेरिटरी में कोई भी आ जाता है तो ये एग्रेसिवली होके उन पे अटैक कर देती हैं, बहुत ही गुस्से के साथ उन पे अटैक कर देती हैं। द काय चटनी, जी हाँ चटनी बनाई जाती है। आप में से कई लोगों को ऐसा लग रहा होगा कि ये कौन सी चीज हो गई, बट जी हाँ जो चटनी बनाई जाती है वो rich in protein, calcium, zinc, इन सब के अंदर जो है रहती हैं ये चीजें, और उसी के साथ साथ ये हमारी इम्यूनिटी को भी बूस्ट करती हैं। So both statement 1 and 2 are right. इसको क्या दिया गया है? जियोग्राफिकल इंडिकेशन। जी नहीं, जियोग्राफिकल इंडिकेशन नहीं दिया गया है। ओडिशा चाहता है कि इस चीज को जियोग्राफिकल इंडिकेशन मिले, बट नॉट राइट नाउ, अभी तो उसके पास नहीं है। ठीक है, तो इसके अंदर कौन सी चीजें राइट होंगी? स्टेटमेंट 1 एंड 2 ओनली, तो 1 एंड 2 यहां पे राइट होंगे। यहां तक कोई डाउट? चलिए आगे चलते हैं और अगला क्वेश्चन समझते हैं। Which could be the possible impact caused by the space tourism industry? The growth trend of the space tourism indicates a potential for the depletion of ozone layer and above, above the Arctic. This statement is right. जी हाँ, ये चीज सही है, ओजोन लेयर पे इससे हार्मफुल इफेक्ट होगा, जो भी गैसेस रिलीज होंगी उस दौरान उसकी वजह से। दूसरा स्टेटमेंट क्या कहता है? The black carbon soot that is emitted by the rockets retains more heat in the atmosphere. This is very much right. ये चीज सही है। ये 500 गुना ज्यादा 500x जो है हीट को रिटेन करता है, हमारे एटमॉस्फेयर को गर्म करने की जो है ये क्षमता रखता है। C, both 1 and 2 are right over here, दोनों चीजें जो है सही हैं। अंडरस्टूड? आगे चलते हैं और अगले क्वेश्चन को समझने की कोशिश करते हैं। Consider the following statement about Prarthana Samaj. It was founded in Bombay in 1867 by Atmaram Pandurang. ये स्टेटमेंट राइट है, बट इसी के रिलेटेड मैं आपसे एक और चीज पूछता हूं, आप मुझे आंसर दीजिए कमेंट सेक्शन के अंदर कि इस ऑर्गेनाइजेशन को, प्रार्थना समाज को फेमस किसने किया, कौन सी ऐस, कौन सा ऐसा इंसान था जिसकी वजह से ये काफी ज्यादा फेमस हो गया, बताइए, बताइए कमेंट सेक्शन।
That is Mahadev Govind Ranade. इनकी वजह से जो है ये आगे जाके काफी ज्यादा फेमस हुआ, बट इसको स्टैब्लिश किसने किया था? तो आत्माराम पांडुरंग ने ही किया था। Prarthana Samaj differed from Brahmo Samaj by its greater reluctance to break with orthodox tradition like idol worship. जी हाँ, ये चीज सही है, जिस तरीके का ब्रह्मो समाज था उससे अलग था। ये किसी भी तरीके से ये नहीं चाहते थे कि आप अपनी कास्ट बाउंडेशन छोड़ के आए, आप बाकी सारी चीजें पीछे रख के आए, वो सारी बाउंडेशन इसके अंदर नहीं थी। तो the correct option is C, both one and two, दोनों ये ऑप्शन जो है सही हैं, दोनों स्टेटमेंट जो है करेक्ट हैं। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। The 1928 Calcutta session holds importance owing to its connection with Nehru report of 1928. The session was presided over by Motilal Nehru, Jawaharlal Nehru, Sardar Vallabh Bhai Patel, Annie Besant. अब 1928 में क्या हुआ, नेहरू रिपोर्ट थी। नेहरू रिपोर्ट के अंदर डोमिनियन स्टेटस की मांग की गई थी। तो सब लोग बड़े जो यंग यंग थे वो बोले कि अब क्या डोमिनियन स्टेटस, अब तो हम कंप्लीट इंडिपेंडेंस लेंगे, कंप्लीट इंडिपेंडेंस लेंगे। तो मोतीलाल नेहरू और महात्मा गांधी का कहना यह था कि चलो एक साल का उन्हें समय देते हैं, एक साल उन्हें देते हैं, देखते हैं कि क्या वो इस चीज को एक्नॉलेज करते हैं या नहीं करते। ठीक है, तो यहां पे ये प्रिसाइड किसने किया था, मोतीलाल नेहरू ने किया था। और 1929 वाला जब ये चीज को एक्सेप्ट नहीं किया गया तो बाप से बेटे की तरफ गद्दी चली गई। तो ट्रांजिशन कहां से कहां तक आया, मोतीलाल नेहरू से गद्दी किसके पास चली गई, प्रेसिडेंसी किसके पास चली गई, जवाहरलाल नेहरू के पास चली गई। So the right answer is Motilal Nehru. ठीक, इनकी क्रोनोलॉजी बतानी है। First Anglo Sikh war, first Anglo Afghan war, first Anglo Burma war. ठीक है, तो इसके अंदर क्रोनोलॉजी ये है कि सबसे पहले हुई थी एंग्लो बर्मा वॉर 1824 से लेकर 26 तक। फिर उसके बाद आया एंग्लो अफगान वॉर, ठीक है, 34 के करीब ये वाली वॉर हुई। फिर उसके बाद आई एंग्लो सिख वॉर। ठीक है, तो इसकी क्रोनोलॉजी रहने वाली है 3 2 1। अगर आपने ये सारी चीजें पढ़ी हैं तो आप अपने दिमाग में एक स्टोरी फॉर्मेट में भी उस चीज को देख पाएंगे। So this is the correct chronological order. Consider the following statement sects. Warkari Panth, ये जो है ये लॉर्ड विष्णु के जो है पुजारी हैं। ठीक, पुष्टि मार्ग संप्रदाय, ये संप्रदाय भी किससे जुड़ा हुआ है, तो लॉर्ड विष्णु से। ठीक, दशनामी सन्यासी, इसकी स्थापना किसने की, आदि शंकराचार्य ने।
ठीक, और ये, ये किसको फॉलो कर रहे हैं? शिवा को। ठीक, ये किसको फॉलो कर रहे हैं? शिवा को। निम्ब्रक संप्रदाय, निम्ब्रक संप्रदाय जो है वो राधा कृष्ण के साथ जुड़ा हुआ है। अब जब कृष्ण की बात आ रही है तो अल्टीमेटली किसकी बात आ रही है? विष्णु की बात आ रही है। तो वैष्णविज्म में से कौन कौन से जुड़े हुए रह गए? थर्ड को अगर छोड़ दें तो बाकी सब लोग जुड़े हुए हैं, वन टू एंड फोर। तो यहाँ पे ऑप्शन ये रहा सी, वन टू एंड फोर। तो one two and four will be the correct answer. In the context of colonial India, the Punnapra Vayalar uprising of 1946 was a working class revolt, Muslim peasant revolt against Hindu landlords, revolt against caste atrocities, tribal revolt against the outsider. तो इसका करेक्ट आंसर है वर्किंग क्लास रिवोल्ट। ये कम्युनिस्ट पार्टी द्वारा जो है ऑर्गेनाइज किया गया था। किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था? Communist party. और कहां ऑर्गेनाइज किया गया था? तो त्रावणकोर में किया गया था। ठीक है, तो इसका ऑप्शन क्या होगा, सही आंसर क्या होगा इसका? इसका सही आंसर होगा A. Question number 16, Fowler Committee was appointed by the British Government of India on 29th April 1898 to examine the. So the correct answer is to posi-, the position of Indian currency. अब इसके अंदर क्या इन्होंने जजमेंट लिया, क्या इन्होंने डिसाइड किया? तो पहली चीज तो इन्होंने क्या है, सिल्वर कॉइन को बंद किया। दूसरी चीज इन्होंने उसी के साथ साथ जोड़ी कि अब इंडियन रुपीस की हम वैल्यूएशन किस हिसाब से डिसाइड करेंगे। अगर हम ब्रिटेन के पैसे की बात करें और इंडिया के रुपए की बात करें तो उसमें किस तरीके से आप जो है एक अरेंजमेंट लेके आएंगे। तो उस अरेंजमेंट के लिए बताया गया कि रुपीस 15 जो है उसकी वैल्यू कितनी होगी, one sovereign, one British sovereign. तो ये चीजें यहां पे डिसाइड की गई, यहां पे डिसाइड किया गया पोजीशन ऑफ इंडियन करेंसी। ठीक है। Question number 17, with respect to Mansabdari system under the Mughal rule, consider the following statement. Mansabdari एक रैंक हो गया, मनसब जो है एक रैंक हो गया। अब उससे रिलेटेड ये जो स्टेटमेंट दिए हैं उसकी हमें जांच करनी है। तो क्या-क्या बताया गया है, अब इसमें से आप लोग मुझे बताइए स्टेटमेंट सही है कि गलत है। फर्स्ट वाला, काजल, यश, बताइए फर्स्ट स्टेटमेंट सही है या गलत।
The mansabdars had both civil as well as military function. जी हाँ, ये चीज सही है, दिस इज करेक्ट। दोनों के दोनों काम हुआ करते थे। उसके साथ all mansabdars were paid in cash. No, not all mansabdars were paid in cash. सारे मनसबदार को कैश में नहीं दिया जाता था, कुछ कुछ मनसबदार ऐसे हुआ करते थे जिन्हें कैश के अंदर पे किया जाता था। उसके अलावा बहुत सारे मनसबदार को जागीर दी दी जाती थी कि आप वहां से जाके उस चीज को कलेक्ट कर लें। It was hereditary in nature. जी नहीं, ये हेरिडिटरी नहीं था। अगर पिताजी चले गए हैं तो उन्हीं का मनसब अब उनके बेटे को नहीं मिलेगा, मतलब सेम रैंक पे वो नहीं आएगा, उसे वापस स्टार्टिंग से स्टार्ट करना पड़ेगा, जीरो से स्टार्ट करना पड़ेगा। So which of the following are correct? Option is A, one only. Understood? चलिए आगे चलते हैं और अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number 18, consider the following statements. According to high court, an accused in normal circumstances need not to be handcuffed upon the arrest. जी हाँ, हैंडकफिंग नहीं की जा सकती। ये चीज बताई गई है कि अंडर आर्टिकल 21 ये हमारा अधिकार है, ठीक है, कि हम, बट यहाँ पे साफ-साफ लिखा है नॉर्मल सर्कमस्टेंसेस। अगर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टेंसेस होते हैं, कुछ ऐसी घटनाएं घटती हैं, तब उसे जो है किया जा सकता है हैंडकफ। दूसरी चीज, कौन सा केस यहाँ पे बताया गया है? तो केस यहाँ पे बताया गया है Prem Shankar Shukla versus Delhi administration by Supreme High Court. This is right. So first and second both are right. An under trial prisoner during the transit from jail to the court and back need not to be handcuffed. जी नहीं, ये चीज नहीं है। यहाँ पे बताया गया है कि अगर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टेंसेस होते हैं तो आप उसे हैंडकफ कर लें। उसी के साथ साथ अगर ऐसी सिचुएशन बन जाती है कि ट्रांजिट ले जाते वक्त, मतलब उसे जेल से कोर्ट ला रहे हैं या कोर्ट से जेल ले जा रहे हैं, तो ऐसे समय पे या तो वो कन्विक्ट है, उसे सजा मिल गई है, तो भी आप हैंडकफ लगा सकते हैं, या फिर वो जो है उसके ऊपर मुकदमा चल रहा है तो भी हैंडकफ लगा सकते हैं। तो answer is 1 and 2 only. The Kannimara teak is worshipped by the tribes of Parambikulam and is the flagship of the tiger reserve. This is right. Kannimara tree had won the union government's Mahavriksha Puraskar. This statement is also right, but जब हम बात करते हैं यूनेस्को इंटेंजिबल हेरिटेज की तो वो इसे नहीं मिला है। ये इतना स्टेटमेंट करेक्ट है, बट इसके आगे ये चीज ऐड कर दी गई है तो पूरा का पूरा स्टेटमेंट जो है वो गलत हो जाएगा। So the answer will be answer A, one only, सिर्फ ए जो है वो सही है यहाँ पे।
अगला क्वेश्चन कौन सा है? Foreign currency non resident FCNR is a type of term deposit that NRIs can hold in India in foreign currency. Any non-resident India and PIO card holder can open FCNR B account. A account को बंद कर दिया गया है तो B account सही है। The principal amount and interest amount of an FCNR B are tax free and fully repatriable. This statement, third statement, ये इसकी एक जो है स्पेशल फीचर है। तो यहाँ पे तीनों चीजें जो है सही हो जाती हैं। All 1, 2 and 3 are right. तीनों स्टेटमेंट जो है वो यहाँ पे सही है। अगला question, which of the following statement is are correct about the Sherpa. यहाँ पे आपको दिक्कत हुई होगी क्योंकि यहाँ पे 202 लिखा है, बट ऐसे क्वेश्चन को भी हम किस तरीके से डील कर सकते हैं उसको भी समझने की कोशिश करेंगे, उसको भी जानने की कोशिश करेंगे, बहुत ही आसान है। A Sherpa is the personal representative of head of state or government who prepares an international summit. This is correct. पहला स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। वो उनका वर्कलोड जो है डिवाइड करता है, उनका वर्कलोड कम करता है, उनके वर्कलोड में आसानी पैदा करता है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट इज राइट। दूसरा क्या बताया गया है? The Sherpa is generally quite influential and have the authority to make a final decision about a given agreement. जी नहीं, शेरपा के पास फाइनल एग्रीमेंट बनाने का जो है अधिकार नहीं होता। वो फाइनल अधिकार किसके पास होगा? हेड ऑफ द स्टेट या हेड ऑफ द गवर्नमेंट, जो भी वहां पे रिप्रेजेंट कर रहा है उनके पास होगा। ठीक है। India will hold the presidency of the G twenty from 202। अब आप सबको ऐसा लग रहा होगा कि 202 क्या है, तो 202, अ, 2021 भी हो सकता है, 2022 भी हो सकता है, 23 भी हो सकता है। तो जो आपका कंसर्न है वो बिल्कुल सही है, बट यहाँ पे हमने फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट को अच्छी तरीके से एनालाइज कर लिया, तो अब इसको किस तरीके से एलिमिनेट करेंगे वो चीज समझने की कोशिश करिएगा। यहाँ पे सेकंड जो है वो गलत है बिल्कुल भी, तो जहां जहां आपको 2 दिख रहा है उसको एलिमिनेट कर दो। ऑप्शन ए एलिमिनेट हो गया, ऑप्शन सी एलिमिनेट हो गया, ऑप्शन डी एलिमिनेट हो गया, तो राइट आंसर बचा कौन सा? Option B. यहाँ पे जो मिसप्रिंट हुआ है उसकी हमें कोई भी तरीके से दिक्कत नहीं हुई, तो the correct answer is 1 and 3 only. तो अपने जो है पेशेंस को पकड़ के रखें, पैनिक ना कर जाएं ऐसे क्वेश्चंस के अंदर, क्योंकि यूपीएससी का एग्जाम जो है वो आपको पास कराने के लिए नहीं होता, वो आपको फेल कराने के लिए होता है। वो आपका पेशेंस देखना चाहते हैं, वो ये चीज देखना चाहते हैं कि आप कितनी बेहतर तरीके से सारी चीजों को हैंडल कर सकते हैं। Consider the following statement about the Cripps mission. It offered dominion status with no right of secession for the provinces. जी नहीं, डोमिनियन स्टेटस तो दिया गया था, but with, with right, With right to secession. Gandhi ji was the official negotiator from the Congress side. Gandhi ji जो है वो ऑफिशियल नेगोशिएटर थे, ये चीज गलत है। ऑफिशियल नेगोशिएटर कौन थे? जवाहरलाल नेहरू एंड मौलाना आजाद। मौलाना आजाद, ये दो जो हैं सही थे। The only political party to welcome it was the Radical Democratic Party led by M N Roy. The third statement is correct. तो यहां पे ऑप्शन क्या बनेगा? Option C, three only will be the right option. ये चीज जो है वो सही मानी जाएगी। चलिए आगे चलते हैं और अगला क्वेश्चन समझते हैं। With reference to the Maratha Empire, the Sangola agreement signed in 1750 was to, किस चीज के लिए था संगोला ये एग्रीमेंट? तो संगोला एग्रीमेंट जो है वो साइन हुआ किसके बीच में? पेशवा के बीच में और छत्रपति के बीच में। उस समय पे छत्रपति कौन थे? उस समय पे छत्रपति थे छत्रपति राम राजा। क्योंकि आपको मालूम है कि इवेंचुअली जब हम मराठा एम्पायर को पढ़ते हैं तो स्टार्टिंग में पावर जो है छत्रपति के पास कंसोलिडेटेड थी, बट लेटर ऑन ये धीरे धीरे कहाँ चली गई? पेशवा के अंडर चली गई। पेशवा जो है वो रियल हेड बन गए और छत्रपति जो है वो सिर्फ टाइटल होल्ड करने लग गए। तो ये चीज आपको यहाँ बताई गई है। कौन थे राम राजा? कौन थे? ताराबाई के ग्रैंडसन थे। तो उन्होंने क्या है ट्रीटी की किसके साथ? पेशवा के साथ। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा B, invest Peshwa with more authority. Understood? Next question, consider the following statement with respect to Lahore Congress session 1929. Purna Swaraj was declared the goal of Congress. It was presided by Jawaharlal Nehru. मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था कि किस तरीके से मोतीलाल नेहरू ने एक साल का समय मांगा और उसके बाद कहा कि अगर हमें डोमिनियन स्टेटस नहीं मिलता है तो हम क्या करेंगे, पूर्ण स्वराज की शपथ लेंगे। और किस तरीके से बाप को रिप्लेस किया बेटे ने और अब कौन आ गए, जवाहरलाल नेहरू। तो ये जो है यहाँ पे पूर्ण स्वराज की शपथ ली कि अब हम लेंगे तो सिर्फ कंप्लीट इंडिपेंडेंस, उसके अलावा कुछ भी नहीं। तो first and second option are right. The first All India Youth Congress came into being during this session. इस सेशन के दौरान नहीं आई थी, ये 1928 में ही आ गई थी। ये कब आ गई थी? 1928 में। और 1928 के अंदर प्रेसिडेंट कौन था कांग्रेस सेशन का? तो उस समय पे थे Motilal Nehru. So the option is option A, one and two only. ये दोनों चीजें जो हैं सही हैं। Which of the following movement is being described in the below given passage? The movement started soon after the annexation of Bengal by the British. During the movement, the British authority was defied and taxes were levied on zamindars and peasants. The movement was started by Muslims, but Hindus also actively participated in it. Bhavani Pathak and Devi Chaudharani. तो यहाँ पे इन्हीं दो नामों के साथ आ जाता है फकीरी अपराइजिंग सामने। फकीरी अपराइजिंग जो है वो यहां पे सामने आ जाता है। इसको लीड किसने किया था? तो मंजुम शाह। मंजुम शाह इस जो थे इसके लीडर थे। और जैसे ही मंजुम शाह की डेथ हो गई तो उसके बाद कौन आए? तो उसके बाद हमारे सामने आए चिराग शाह। पठान, राजपूत सब लोगों ने साथ में मिलके जो है रेजिस्ट किया। So the answer is answer C. Consider the following statements about the Indian Home Rule Society established during India's freedom struggle. It was established outside India. जी हाँ, ये चीज सही है। श्यामजी कृष्ण वर्मा ने इसको स्टार्ट किया था, ये भी सही है। Its objective was to attain complete independence by passive resistance and non-cooperation of an extreme form. तो ये जो है ये रिवॉल्यूशनरी थे अपने आप में, ये रिवॉल्यूशनरी तरीके से आजादी चाहते थे, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट कौन से होंगे? करेक्ट स्टेटमेंट के अंदर आएगा C, that is 1, 2 and 3। तीनों स्टेटमेंट राइट हैं, तीनों स्टेटमेंट में कोई भी तरीके की दिक्कत नहीं है। Which of the following statement regarding the provision of communal award are correct? Muslim, Sikhs and Marathas to get separate electorate. जी हाँ सही है। मुस्लिम और सिख का तो आपको आइडिया होगा ही, बट मराठा शायद देख के आपको लगे कि उनके लिए भी क्या सेपरेट इलेक्टोरेट थी, तो जी हाँ उनके लिए भी सेपरेट इलेक्टोरेट थी। मराठा की जो प्रेसिडेंसी है उस एरिया में इनके लिए कुछ सीट्स रिजर्व की गई थी। डबल वोट मिलेंगे जिसके अंदर वो अलग-अलग तरीके से यूज करेंगे, एक अपने सेपरेट कॉन्स्टिट्यूएंसी के लिए, सेपरेट इलेक्टोरेट के लिए और एक जनरल इलेक्टोरेट के लिए। तो ये चीज भी सही है। 3% seats to be reserved for women in all provinces across the country. जी नहीं, सारे प्रोविंसेस के अंदर नहीं की गई थी, एक स्पेसिफिक प्रोविंस था, वो कौन सा था? North West Frontier Province. North West Frontier Province के अंदर जो है ये चीज हमने देखी। तो यहां पे ऑप्शन कौन से सही होंगे? ऑप्शन सही होंगे 1 and 2 only. 1 and 2 only are the right option. Understood? चलिए आगे चलते हैं और अगले क्वेश्चन को समझने की कोशिश करते हैं। Question number 28, consider the following statement. The observable universe is ball shaped region of the universe comprising all the matter that can be observed from earth. जी हाँ, ये स्टेटमेंट सही है। अर्थ से हम ऑब्जर्व कर सकते हैं और टेलीस्कोप और इन सारी चीजों की भी मदद ले सकते हैं जहां दिक्कत हो। तो first statement is correct. The comoving distance from the earth to the edges of observable universe is symmetrical in any direction. जी हाँ, जो ऑब्जर्व किया गया उसमें यही पाया गया। अब यहाँ पे ऑब्जर्वेबल लिखा है, यहाँ पे अगर इसी को स्पेसिफिक बता के ये बोल दिया गया होता कि पूरा यूनिवर्स जो है वो एक तरीके से है, सिमेट्रिकल है, तो शायद वो चीज गलत हो जाती। तो यहाँ पे इनकरेक्ट कौन से है? इनकरेक्ट एक भी नहीं है, neither one nor two. So option इसके अंदर सही कौन सा होगा? ऑप्शन इसके अंदर डी सही होगा, that is neither one nor two.
Next question, identify the statement associated with the term lavender scare recently in news. The marginalization of LGBTQ employees working in the US government, failure of the lavender cultivation in, in the perfume production producing states of India, four-line plant bug garden flea hopper found in the lavender plants affecting its yield, none of the above. तो ये दिखने में ऐसा लग रहा है कि कुछ लेवेंडर से रिलेटेड है, बट एक्चुअली ये चीज किसके रिगार्डिंग थी? ये एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी के रिगार्डिंग थी जो यूएसए के अंदर काम कर रहे थे। अब हुआ क्या कि जैसे जैसे मालूम चल गया गया कि ये एलजीबीटीक्यू के अंदर आते हैं, ये अलग हैं थोड़ा, तो उनको क्या किया गया, उनको वहां से हटा दिया गया, उनको फायर कर दिया गया उनकी जॉब से, उनकी जॉब छीन ली गई। तो इसलिए ये नाम सामने आया लेवेंडर स्कार, ठीक है। तो I hope आपको ये चीज क्लियर हो गई होगी। इसका राइट ऑप्शन कौन सा होगा? इसका राइट ऑप्शन होगा ए, ठीक है। The finance ministry had recently uh, declared zero coupon principal instrument ZCZP are securities which can be the major possible implication of this decision. Stability in money market जी नहीं. Allows corporate to utilize their fund marked for social responsibility. हर एक कॉर्पोरेट सेक्टर की जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है, जिसे हम C R, C S R कहते हैं, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो इस चीज को बेहतर तरीके से इंप्लीमेंट करने के लिए क्या किया गया, ये चीज सामने लाई गई। ये इंस्ट्रूमेंट क्या है, तो ये इंस्ट्रूमेंट एक तरीके से इशू किया जाएगा नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन द्वारा फ्रॉम सोशल स्टॉक एक्सचेंज के अंदर, और जो कि रिलेटेड किससे होगा, स्टॉक एक्सचेंज से रिलेटेड होगा। और उसे रेगुलेट कौन करेगा, तो रेगुलेट करेगा सेबी, सेबी उसे रेगुलेट करने वाला है। तो ये इसके अंदर हमारा राइट ऑप्शन कौन सा होने वाला है, option B. Question number 31, consider the following statement about Eka movement. It was against the extradition of higher rent which was 50% more than the recorded ones. जी हाँ, राइट है ये चीज कि 50% ज्यादा था तो उसके अगेंस्ट में ये जो चीज है की गई। It was a non violent movement fought under the leadership of Mahatma Gandhi. जी नहीं, महात्मा गांधी इसकी लीडरशिप नहीं दे रहे थे, इसकी लीडरशिप कौन दे रहे थे, इसकी लीडरशिप दे रहे थे मदारी पासी, ठीक है। It included both small tenants as well as small zamindars. तो फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट करेक्ट है। उसके अलावा अगर हम बात करें सेकंड स्टेटमेंट की तो वो गलत है। मैंने आपको बताया कि लीडरशिप कौन दे रहा था, तो लीडरशिप दे रहे थे मदारी पासी, ना कि महात्मा गांधी। तो I hope आपको ये चीज क्लियर हो गई होगी। Question number 32, Which of the following statement is not correct about the press in India? The Bengali newspaper was founded by Girish Chandra Ghosh in 1879। तो ये चीज सही है, गिरीश चंद्र घोष ने इसे जो है फाउंड किया था। उसके साथ अगर हम आगे बात करें, Amrita Bazar Patrika was originally a Bengali newspaper, later converted into English. This statement is also right because क्या होता था कि जो रीजनल लैंग्वेज में न्यूज़पेपर पब्लिश किए जाते थे उन पे बहुत सारी रोक टोक हुआ करती थी, उस पर बहुत सारी चीजों की लिमिटेशन लगाई गई, तो उस लिमिटेशन से बचने के लिए वो इंग्लिश के अंदर टर्न हो गए। Sanjeevani was a Marathi newspaper founded in 1838। आप लोग मुझे बताइए कि क्या एक्चुअली ये स्टेटमेंट सही है या गलत। थर्ड स्टेटमेंट इसके अंदर सी जो है वो सही है या गलत, बताइए। सी स्टेटमेंट जो है वो अपने आप में गलत है, क्योंकि संजीवनी जो है वो एक बंगाली न्यूज़पेपर था, ना कि एक मराठी न्यूज़पेपर, ठीक है। और कौन, किसने फाउंड किया था इसे, तो के के मित्रा ने इसे फाउंड किया था। तो सी ऑप्शन यहां पे गलत हो जाता है, कौन सा सही नहीं है, तो सी नहीं है। Gopal Ganesh आग, Agarkar was the editor of Kesari newspaper, this is also right. Kesari newspaper start किसने किया था, बाल गंगाधर तिलक ने किया था और उसको एडिट ये कर रहे थे। This statement is also correct, ठीक है। संजीवनी, अपने आप देखिए संजीवनी, हम ये वर्ड किस तरीके का यूज किया जाता है, विनय को विनय कहां बोला जाता है, विनय को विनय कहां बोला जाता है, बंगाल के अंदर बोला जाता है। तो कुछ चीजें तो आप लैंग्वेज से भी पकड़ सकते हैं, यहां पे आप देख सकते हैं, ठीक है। का-, काजल, डाउट क्लियर हुआ? चलिए आगे चलते हैं। Loss of political autonomy, which of the following can be considered as the reason for tribal revolts? Tribal revolts के लिए क्या-क्या रीजन रह सकते हैं? लॉस ऑफ पॉलिटिकल ऑटोनॉमी, जी हाँ बिल्कुल सही बात है, क्योंकि ट्राइबल्स का जो फ्रेमवर्क है, जिस तरीके से ट्राइबल काम करते हैं वो अलग होता है, जो हमारी नॉर्मल लाइफ होती है उससे काफी ज्यादा अलग होता है। Penetration of Christian missionaries into their areas, this is also a right statement, ठीक है, ठीक। तो ये चीज क्या है, Penetration of Christian machineries into their areas, this is also right. उसी के साथ साथ rise of संस्कृति, Sanskritization movements by the outsider. तो जब हम संस्कृताइजेशन की बात करते हैं तो उसके अंदर एक चीज देखिए कि ये जो ट्राइबल्स थे सिर्फ हम ही से परेशान नहीं थे, ठीक है, वो ब्रिटिशर से भी परेशान थे और सब लोगों से परेशान थे। तो उनके लिए सब लोग जो हैं वो दिक्खूज हुआ करते थे, आउटसाइडर्स हुआ करते थे। So the answer is D, 1, 2 and 3, तीनों जो हैं वो सही यहाँ पे माने जाएँगे, तीनों के अंदर कोई भी गलती नहीं है। Understood? The postal stamps were first introduced by Lord Dalhousie. जी हाँ, ये स्टेटमेंट सही है। पोस्टल स्टैम्प जो है वो लॉर्ड डलहौसी द्वारा यूज किए जाते थे और इससे पहले क्या हुआ करता था, इससे पहले यहाँ पे पेमेंट दिया करते थे और पेमेंट के थ्रू ये काम होता था। Postal rates were fixed on the basis of distance travelled in their delivery. जी नहीं, यहाँ पे हाफ आना फॉर एवरी पोस्ट, हाफ आना जो है वो हर एक पोस्ट के लिए दिया जाता था। तो ये चीज है। तो यहाँ पे क्या राइट आंसर होगा इसका? तो option A 1 only, first जो है वही सही है, बाकी सही नहीं। ठीक। Consider the following statement with respect to revolutionary movement in Bengal during 1920s. Surya Sen, Master Da, led the Chittagong Armory raid. वहां पे इन्होंने क्या है, पैरेलल गवर्नमेंट खड़ी कर दी थी। बहुत ही तगड़ा मूवमेंट था, रिवॉल्यूशनरी मूवमेंट में सबसे तगड़ा जो है वो ये एक मूवमेंट था। इसी के साथ Kalpana Dutt, Pritilata Wadekar, Waddedar associated with the Chittagong group. ये चीज सही है। ये जो रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटी हुई मास्टर दा के अंदर सूर्या सेन के द्वारा, इसके अंदर महिलाओं को जो है बहुत ज्यादा इन्वॉल्वमेंट दिखा, वो यहाँ पे दिखी हमें। तो आंसर होगा इसका C, both 1 and 2। Okay. With reference to weekly newspaper The Ghadar, consider the following statement. It was published from Yugantar Ashram in San Francisco. ठीक है, तो ये चीज सही है, फर्स्ट वाला सही है। Its first issue was published in Gurmukhi. जी नहीं, ये गुरमुखी के अंदर पब्लिश नहीं हुआ था, ये उर्दू के अंदर पब्लिश हुआ था। Later on it was published in Gurmukhi. तो ये जो है ये अपने आप में बहुत ही एक रेवोल्यूशनरी था। इसके अंदर यहाँ पे ऊपर लिखा हुआ आता था अंग्रेजी राज का दुश्मन, और फिर अंदर एक इनका फ्रंट पेज होता था जिसके अंदर ये लोग लिखते थे अंग्रेजी राज का कच्चा चिट्ठा, जिसके अंदर ये 14 पॉइंट्स बताते थे कि किस तरीके से अंग्रेजी राज जो है वो हमें लूट रहा है। ये चीजें यहाँ पे बताई जाती थी। बहुत ही ज्यादा रिवॉल्यूशनरी था ये अपने आप में। सो स्टेटमेंट कौन सा राइट है? Statement 1 only, first statement इसके अंदर राइट है। आगे चलते हैं और अगला क्वेश्चन समझते हैं। Consider the following statements.
The announcement that British would quit India by June 1948 was made by Lord Mountbatten on 3rd June 1947. Lord Mountbatten ने ये चीज नहीं करी थी, किसने करी थी आप लोग मुझे बताइए। लॉर्ड माउंटबेटन ने ये अनाउंसमेंट नहीं किया था, ये अनाउंसमेंट किसने किया था आप लोग मुझे बताएंगे, बताइए फटाफट। तो इसकी अनाउंसमेंट किसने की थी? क्लीमेंट एटली, ठीक है, जो प्रीमियर थे ब्रिटिश एम्पायर के, उन्होंने की थी। जी नहीं, लॉर्ड वेवल ने भी नहीं की थी काजल, क्लीमेंट एटली ने करी थी। उन्होंने बोला था कि हम जो है रिलीज कर देंगे इंडिया को। दूसरी, दूसरे ऑप्शन की तरफ चलते हैं। Partition of India as the two nation theory was accepted by the Congress nationalist. क्या ये स्टेटमेंट आपको सही लगता है? ये थोड़ा सा क्या है आपके अंडरस्टैंडिंग के ऊपर डिपेंड करता है, तो इसलिए आप लोग मुझे बताइए, सब लोग कमेंट करिए कि क्या ये स्टेटमेंट जो है सेकंड स्टेटमेंट आपको सही लग रहा है या गलत, बताइए। तो जब हम सेकंड स्टेटमेंट की बात करते हैं तो ये गलत है, क्योंकि टू नेशन थियरी जो है वो एक्सेप्ट नहीं करी थी कांग्रेस पार्टी ने। उन्होंने पार्टीशन को एक्सेप्ट किया था कि चलो ठीक है, जो परेशानी चल रही है, जो मुश्किलात चल रही है, उसको हम साइड में रखते हैं, अभी इन सारी चीजों से ध्यान हटाते हैं और चलो ठीक है, पार्टीशन होना ही है तो हो जाएगा। तो यहां पे neither one nor two, option D will be the right option. With reference to Lucknow Pact, a pact of unity between Indian National Congress and Muslim League, consider the following statement. Both Congress and Muslim League put forward a joint scheme of political reforms. जी हाँ, सही है। जल्दी से जल्दी स्वराज मिले इस चीज की बात उन्होंने सामने रखी, ये चीज भी सही है। The two organisation rejected separate electorate, नहीं, सेपरेट इलेक्टोरेट को एक्सेप्ट कर लिया था। तो यहां पे क्या आएगा ऑप्शन? ऑप्शन Not correct. हाँ, मैं यहां कंफ्यूज हो गया कि किस तरीके से ऑप्शन नहीं मिल रहा है। तो ऑप्शन यहां पे आएगा सी, थ्री ओनली। क्या इसका राइट ऑप्शन है? तो इसका राइट ऑप्शन है थ्री ओनली। चलिए आगे चलते हैं और अगला क्वेश्चन समझते हैं। 39, consider the following statement regarding to Indian National Army. Provisional government of free India was set up by Mohan Singh in Singapore. जी नहीं, मोहन सिंह द्वारा नहीं की गई थी। मोहन सिंह ने कोशिश करी थी बट उसके अंदर क्या आ गए थे, इश्यूज आ गए थे, दिक्कत आ गई थी। मोहन सिंह ने कोशिश करी बट जापान की जो आर्मी है और उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट हुआ। तो किसने लेटर ऑन जाके वहां पे अपनी जो है प्रोविजनल गवर्नमेंट बनाई, तो S C Bose, Subhash Chandra Bose. Subhash Chandra Bose set up INA headquarters at Singapore and Rangoon. So which of the following statement are correct? So only two. Second option ही सही है, बाकी ऑप्शन सही नहीं। साइमन कमीशन के रिलेटेड क्या-क्या चीजें हैं उसे डिस्कस करते हैं। Englishman Simon go back, Simon go back क्यों हुआ था? इसीलिए तो हुआ था क्योंकि वहां पे इंडियंस को इंक्लूड ही नहीं किया गया था। जितने भी डिसीजन है इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट के ऊपर कौन ले रहे थे? तो ब्रिटिशर्स ले रहे थे। The commission was appointed to into the question of further constitutional reforms in British India. This is also right. ये चीज सही है, ये इसीलिए जो है डाला गया था इसका प्रोविजन। 1919 का जो रिफॉर्म्स आए थे हमारे यहाँ, तभी बता दिया गया था कि आज से 10 साल बाद हम एक कमीशन स्टैब्लिश करेंगे जो इस चीज की जांच करेगा कि क्या भारत को और ज्यादा कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स की जरूरत है, जो कि कब अपॉइंट किया गया था? 1927 में। 1927 में उसे अपॉइंट किया गया, उसकी रिपोर्ट आई, उस रिपोर्ट के ऊपर चैलेंज किया गया। लॉर्ड ब्रिंकिनहेड ने हमें चैलेंज किया कि आप बना दो कॉन्स्टिट्यूशन जो सबको पसंद हो। नेहरू रिपोर्ट आई, नेहरू रिपोर्ट के जो है सब लोगों ने एक्सेप्ट नहीं किया। फिर उसके बाद first round table conference, second round table conference, third round table conference हुई। फिर उसके बाद व्हाइट पेपर पब्लिश हुआ और उस व्हाइट पेपर से 1935 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 पास हुआ। चीजें क्लियर हुई? तो यहाँ पे second option is also right. The Simon Commission report recommended dominion status for British India. जी नहीं, किसी भी प्रकार का डोमिनियन स्टेटस नहीं दिया गया। अगर आप यही समझिए कि अगर यही हमें डोमिनियन स्टेटस दे देता तो आगे जाके मोतीलाल नेहरू रिपोर्ट के अंदर हमें डोमिनियन स्टेटस मांग करने की जरूरत क्या पड़ती। So the option which are correct is 1 and 2 only. Clear? चलिए, which of the following statement is correct about Pabna revolt? The main cause of the unrest was oppressive practice by European planters. जी नहीं, यूरोपियन प्लांटर्स नहीं, रादर जमींदार्स।
जमींदार्स की जो ऑपरेसिव प्रैक्टिस थी उसके रिगार्डिंग ये था। The peasant organize the organize no rent unions to resist the oppression. This is correct. The government passed an act of confirming permanency of tenure to some class of tenants. This is also right. So the correct option will be 2 and 3 only. 2 and 3 को हम सही ऑप्शन बताएंगे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं और अगले ऑप्शंस को समझने की कोशिश करते हैं। अगला ऑप्शन कौन सा है? अगला question, sorry, with reference to 1906 Calcutta session of Indian National Congress, consider the following statement. Calcutta ने ये जो है 1906, this was run up to Surat split. जब मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट अलग हुए तो ये उसके लिए एक तरीके से रन अप था, ठीक है। So as the president of Indian National Congress Gopal Krishna Gokhale, जी नहीं, गोपाल कृष्ण गोखले नहीं थे 1906 के, कौन थे? दादा भाई नारोजी। मैंने आपको बताया था ना कि एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट्स के बीच में क्या है, बहुत ही बड़ी टसल चल रही थी, और उस टसल के कारण क्या हुआ, दादा भाई नारोजी को सामने रखा मॉडरेट्स ने, क्योंकि दादा भाई नारोजी की हर कोई रिस्पेक्ट करता था, हर कोई इंसान उनका आदर करता था, इसलिए उन्हें सामने रखा गया। Resolution supporting Swadeshi boycott and national education were passed. Extremist के दबाव पे उसको पास तो कर दिया गया, बट 1906 से लेकर 1907 के बीच में इनकी क्लियर अंडरस्टैंडिंग क्या होगी उसके ऊपर बहुत ज्यादा जो है कॉन्फ्लिक्ट हुआ, उसके ऊपर बहुत ज्यादा जो है डिस्कशन हुआ, और वो डिस्कशन होने के पीछे कारण क्या था कि इनका एग्जैक्ट मीनिंग नहीं मालूम चल रहा था। एक्सट्रीमिस्ट को लग रहा था कि इसे हमें ब्रॉड बेस पे देखना है और मॉडरेट्स को लग रहा था कि इसे हमें लिमिटेड तरीके से देखना है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा? नीदर वन नॉर टू, दो, सॉरी सॉरी सॉरी, तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ओनली टू। तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा? Only two. Understood? चलिए आगे चलते हैं। Consider the following statement. The Lahore session of 1929 of the Indian National Congress was held under the presidentship of Jawaharlal Nehru. ये चीज हम तीन चार बार डिस्कस कर चुके हैं और इस तरीके के तीन चार क्वेश्चन आ चुके हैं, ठीक है। The Lahore session of 1929 of INC passed a resolution declaring Purna Swaraj to be Congress objective. ये चीज भी हमने डिस्कस करी, ये भी हमने जाना कि किस तरीके से मोतीलाल नेहरू की रिपोर्ट के बाद ये सारी चीजों के ऊपर जो है डेवलपमेंट हुआ। I hope आपको चीजें समझ आ गई होंगी। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Both one and two. Raja Ram Mohan Roy was the first Indian leader to start an agitation for political reforms. This is correct. Raja Ram Mohan Roy starting से ही बात कर रहे थे इंडियनाइजेशन ऑफ सर्विसेज की, कि किस तरीके से सर्विस के अंदर जो है इंडियंस को ज्यादा इंक्लूड किया जाना चाहिए। तो first statement is correct. Indian National Congress was first organised expression of Indian national movement on all India scale. ये दूसरा स्टेटमेंट भी अपने आप में बहुत ज्यादा करेक्ट है, क्योंकि इससे पहले लोकल पॉलिटिकल जो है ऑर्गेनाइजेशन खुले, बट ऑल इंडिया लेवल पे सब, सब जगह हमने जो अगर ऑर्गेनाइजेशन देखा तो वो यही वाला देखा। तो यहाँ पे थर्ड का देखते हैं, land holder society was earliest political association in modern India. So तीनों ऑप्शन अपने आप में सही हो जाते हैं, all three options are right. So the answer is 1, 2 and 3। तीनों ऑप्शन जो है वो सही हैं। The E Utthan project recently seen in the news tells about. Option A is correct. Capturing online data based on funds allocated under scheduled caste sub plan. अब हर एक मिनिस्ट्री को शेड्यूल कास्ट के अपलिफ्टमेंट के लिए अलग-अलग फंड दिया जाता है, जिसे उन्हें यूज करना है उस पर्टिकुलर जो है सब कास्ट के, उस, अ, शेड्यूल कास्ट के लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए। तो उसके रिगार्डिंग ये जो है ये एक ऑनलाइन पोर्टल बनाया गया है। ये ऑनलाइन पोर्टल उस चीजों के बारे में जो है इंफॉर्मेशन रखता है। ठीक है, I hope आपको ये चीज क्लियर हो गई होगी। Question number 46, the term Karakoram anomaly often heard in the news refers to growth of Karakoram ranges, decline in relative altitude of Himalayan region altitude, resistance to glacial melting in Karakoram ranges. Option C is correct option. ठीक है, आप देख पा रहे हैं ग्लोबल वार्मिंग हर जगह हो रही है और हर जगह जो है ग्लेशियर डिप्लीट हो रहे हैं, ग्लेशियर जो है वो कम होते जा रहे हैं। तो ऑप्शन 3 जो है वो सही है, उसी के रिगार्डिंग ये न्यूज के अंदर बार-बार आ रहा है, ये टर्म यूज की जा रही है इसी के रिगार्डिंग। ठीक है, आगे चलते हैं और अगले क्वेश्चन को समझने की कोशिश करते हैं। Consider the following statement. The Andromeda galaxy is composed of dust clouds which are mostly made up of large molecules called polycyclic aromatic hydrocarbons. जी नहीं, ये गलत है, एंड्रोमीडा गैलेक्सी के रिगार्डिंग नहीं है वो, वो कोई दूसरे रिगार्डिंग है। तो एंड्रोमीडा, एंड्रोमीडा गैलेक्सी के अंदर ये चीज नहीं होगी। ठीक है, polycyclic aromatic hydrocarbons are a big component in the smoke foam cigarettes and only reflect specific wavelength. So option 2 is only right. So the correct option will be B only. B only को जो है हम करेक्ट बताएंगे। Consider the following statements. Insider trading involves trading in public company stock by someone who has non-public material information about that stock. For example, अगर मैं आपको बता दूं, मैं जिस इंडस्ट्री में काम कर रहा हूं, जिस कंपनी में काम कर रहा हूं, मैं आपके सामने ये चीज रख दूं कि उस इंडस्ट्री के अंदर इस इस तरीके की दिक्कत आ रही है, यहाँ का प्रोडक्शन कम हो गया है या स्ट्राइक होने वाली है, तो क्या आप उस डेटा को इस्तेमाल करके स्टॉक की प्राइसेस को जज नहीं कर सकते? तो ऐसी जब घटना घटती है उसे बोला जाता है insider trading. So the first option is right. दूसरे की तरफ चलते हैं। Material non public information is Any information that could be substantially, uh, that could substantially impact investors decision to buy or sell the security. यही चीज मैंने बताया कि जो शेयर हैं उसके रिगार्डिंग आप डिसीजन ले सकते हैं कि क्या उसे खरीदें, बेचें या होल्ड करके रखें। तो ऑप्शन इसके जो सही है वो है both one and two, both one and two are correct option. Consider the following statement about cryptojacking. It is a cyber attack wherein a computing device are hijacked and controlled by the attacker to illicitly mine the cryptocurrency. ये चीज सही है। It always involves stealing money from the victim's uh, cryptocurrency wallet. Not always, कई बार क्रिप्टो करेंसी भी जो है वो भी उठा ली जाती है, कई बार पैसा उठा लिया जाता है, तो ऑलवेज वाला हम नहीं कह सकते। इसके लिए एक स्पेसिफिक चीज और है जो आपको ध्यान रखनी है कि कभी भी ये आपके डेटा को डैमेज नहीं करता। तो इसका जो थर्ड ऑप्शन है वो गलत हो जाएगा। So the right option will be one and two only. Option A will be the correct option. ठीक है। Which of the following were declared objective of Indian National Congress at the time of its inception? चलिए इसका आंसर बताइए, आप लोग कमेंट करिए फटाफट, तब तक मैं पानी वगैरह पी लूं। बताइए क्या होगा इसका correct answer. Promotion of feeling of national unity, जी हाँ ये चीज सही है। Eradication of social evils, social evils वाली चीजों के ऊपर उनका जो है कम एम एंड ऑब्जेक्टिव था। वो कौन सी चीजों पे ध्यान दे रहे थे, तो वो पॉलिटिकल चीजों पे ज्यादा ध्यान दे रहे थे। इंडियनाइजेशन ऑफ पब्लिक सर्विसेज, जी हाँ, तो आंसर है वन एंड थ्री ओनली। इसका राइट आंसर क्या होगा? Answer C, one and three only. Understood? In the context of modern Indian history, the Battle of Porto Novo was related to. So the Battle of Porto Novo is related to the second Anglo-Mysore War. ठीक है, किसके साथ रिलेटेड है? तो ये है सेकंड एंग्लो मैसूर वॉर के साथ रिलेटेड। आगे चलते हैं और आगे का क्वेश्चन हम समझने की कोशिश करते हैं। Consider the following events. Formation of interim government, Shimla conference by Lord Wavell, Lord Mountbatten appointed as the Viceroy of India, the first meeting of Constituent Assembly of undivided India. तो पहली चीज तो आप सबको मालूम है कि सबसे लास्ट में ये वाला हुआ था, तो ये ऑप्शन तो हो गया हमारा एलिमिनेट। ठीक, अब इसके बाद क्या हुआ था, तो ये वाला इससे पहले फर्स्ट मीटिंग, तो देखिए लास्ट के तीनों दो सही हैं। ठीक है, उसके बाद हुई formation of interim government, sorry उसके बाद ये उसके बाद क्या हुआ, formation of interim government and then 2। So इसका ये राइट, uh, सीक्वेंस रहेगा 2143। इसका करेक्ट राइट आंसर क्या रहेगा, 2143। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। Which of the following statement are correct with reference to Tipu Sultan? Tree of liberty बच्चे बच्चे को याद है, जो भी यूपीएससी की तैयारी कर रहा है ये चीज तो उसने रट ली है। इसके साथ ये भी चीज रट ली है कि वो क्या है, जैकोबियन क्लब का मेंबर था। तो ये दोनों चीजें तो टीपू सुल्तान के बारे में आपको आइडिया है ही। तो first and third statement are correct. Now let us discuss about second statement. Second statement में कई बार ये बताया जाता है कि टीपू सुल्तान जो है वो कम्युनल था, बट टीपू सुल्तान के ऊपर अलग-अलग तरीके से अगर हम देखें तो वो जहां पे भी आक्रमण करता था वो उसने हिंदूज और मुस्लिम्स को प्रॉपरली ट्रीट किया। उसने कई टेम्पल्स भी तोड़े, उसके ऊपर हम मना नहीं कर सकते, बट यहाँ पे ये जो उसने फंड दिया था ये चीज सही भी है, अपनी टेरिटरी में उसने फंड दिया था और, अ, शारदा माँ का आइडल जो है वो यहाँ पे उसने स्टैब्लिश करवाया था। ठीक है, कौन सा 50 वाला, तो इसका तो क्या राइट आंसर होगा, इसका 1 2 3 होगा। अच्छा 50 रह गया था, हाँ चलो ठीक है, इसको डिस्कस कर लेते हैं। When polls are held independently for Lok Sabha and state legislature, the expenditure on the conduct of election is borne by the center and state government respectively. तो ये चीज जो है ये सही हो जाती है कि जब दोनों का इलेक्शन अलग-अलग होगा अपना अपना खर्चा करेंगे, बट जब दोनों का इलेक्शन साथ में हो तो क्या दो बार अलग खर्चा करने की जरूरत है, या फिर कौन उसका खर्चा लेगा, तो वहां पे किस तरीके से होगा, तो 50-50, ठीक है, सारा ना ही सेंटर देगा सारा ना ही स्टेट देगा, तो 50-50 जो है वो बेयर कर लिया जाएगा। 50 कौन देगा, 50 देगा स्टेट, 50 देगा सेंटर। तो इसका आंसर क्या होगा, answer A only, A one only sorry, ठीक है, करेक्ट, अंडरस्टूड, ठीक। पायल जी डन, चलिए आगे चलते हैं। अब डिस्कस करते हैं question number 55। It had its, uh, which of the following is not correct with reference to Genesis movement? It, uh, sorry, Swadeshi movement. It had its genesis in the anti-partition movement of Bengal. जी हाँ, बिल्कुल सही है, ठीक है, ये चीज सही है। उसके बाद हम बात करते हैं अगला, समितिज helped in mobilization of the mass support for the movement. ये समितिज क्या करती थी, ये आइडियाज को प्रोपोगेट करती थी, आइडियाज को आगे भेजती थी। तो statement B is also right. The big zamindars of Bengal did not extend support to the Swadeshi cause. नहीं, ऐसा नहीं है, उन्होंने भी जो है इन्वॉल्वमेंट दिखाया था और काफी अच्छा खासा अपना इन्वॉल्वमेंट वहां पे दिखा, दिखाया था। तो ये स्टेटमेंट जो है ये सही हो जाएगा, मतलब हमारा आंसर सही हो जाएगा option C. It mark the first instance of women participation in large large numbers in the national movement. जी हाँ, ये एक पहला इंसिडेंट था जब हमने क्या है वुमन का इंक्लूजन देखा। अब आप ये चीज देखिए कि जितनी भी बार हमारे यहाँ पे फ्रीडम स्ट्रगल हुई, जो भी तरीके के मूवमेंट चले, उस हर एक मूवमेंट के बाद हमने कोई ना कोई ग्रोथ देखी। तो आप में से कई लोग ऐसा समझ रहे होंगे कि ये फेल हो गया, बट कोई भी हमारे यहाँ पे नेशनल मूवमेंट फेल नहीं हुआ, उसने ग्रो किया, हमारे इंडिपेंडेंस स्ट्रगल को ग्रो किया। तो यहाँ राइट आंसर कौन सा होगा? यहाँ पे राइट आंसर होगा सी। अंडरस्टूड? आगे चलते हैं। Consider the following statement regarding the interim government of India in 1946। It was formed in September 1946 considering, uh, consisting of only Congress members. जी हाँ, ये स्टेटमेंट गलत है। अब आप में से कुछ लोगों को ऐसा होगा कि लियाकत अली खान को क्या दिया गया था, फाइनेंस मिनिस्ट्री दी गई थी, सर ये तो गलत हो जाएगा। बट ये क्या है, ये पहली है जो मुस्लिम लीग आई वो दूसरे इंटरिम गवर्नमेंट में आई। यहाँ पे लिखा है देखिए, जो सितंबर 1946 में फॉर्म हुई उसके अंदर कौन इंक्लूडेड थे, तो उसके अंदर सिर्फ कांग्रेस मेंबर्स इंक्लूडेड थे। आगे चलते हैं। Rajendra Prasad was the de facto head of interim government. जी नहीं, राजेंद्र प्रसाद नहीं थे, कौन थे? राजेंद्र प्रसाद के नहीं थे, कौन थे बताइए? Jawaharlal Nehru. Jawaharlal Nehru was the member, J L N was head. Muslim League never participated in the interim government. अभी मैंने ऊपर बताया कि आगे जाके उन्होंने पार्टिसिपेट किया। So the only option which is correct is option one, one only. So option C will be the correct option. चीजें क्लियर हुई? Question number 57, consider the following statement with respect to patent in India. The Office of Controller General of Patents, Design and Trademarks under the Ministry of Corporate Affairs. Ministry of Corporate Affairs के अंडर नहीं है ये, Ministry of Commerce and Industries के अंडर है। तो फर्स्ट वाला स्टेटमेंट गलत हो जाता है। कॉर्पोरेट अफेयर्स, अफेयर्स कॉर्पोरेट चीजों के बारे में डील करेगा। So first statement is wrong. Both Indian as well as foreign applicants can file for it. So option 2 is right. Term for protection of product patent shall be for 10 years. No, not for 10 years, but how many years? 20 years. 20 साल की जो है उन्हें प्रोटेक्शन मिलेगी। So the correct option is option B. B option जो है वो सही माना जाएगा। ठीक है, चीजें क्लियर हुई? चलिए आगे चलते हैं और अगले क्वेश्चन को समझते हैं। With reference to Lisbon Declaration, consider the following statement. It aims to protect biodiversity areas beyond national jurisdiction. जी हाँ बिल्कुल, हमें हमारी नेशनल जो बाउंड्रीज हैं उन्हें भूल के हमारे एक एनवायरनमेंट को बचाना है, बायोडाइवर्सिटी को बचाना है। और इसके अंदर क्या कहा, our ocean our future, call for action, not call for action, our responsibility. ये हमारी जिम्मेदारी है।
ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन कौन सा सही होगा? ऑप्शन सही होगा वन ओनली। आगे चलते हैं और अगले क्वेश्चन को समझने की कोशिश करते हैं। With reference to large hadron collider consider the following statement. It is the world's largest highest energy particle collider used to study particles of physics. जी हाँ, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। ठीक है, एलएचसी ये एक टनल की तरह होते हैं, दो टनल से प्रोटॉन की बीम को जो है एक दूसरे से टकराया जाता है और वो टकराने के बाद जो भी उसका एक्सपेरिमेंट के अंदर वो देखते हैं कि भाई साहब क्या इसके अंदर हमारे अंदर इंफॉर्मेशन मिली है। ठीक है, the goal of the experiment is to allow physicist to test measuring the properties of Higgs boson, God particle जिसे बोला गया है, गॉड पार्टिकल, उसको टेस्ट करने की कोशिश चल रही है। Collider primarily collides two opposing beams of electrons. जी नहीं, इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, प्रोटॉन्स होते हैं। प्रोटॉन्स को कोलाइड कराया जाता है और उस कोलिजन के बाद जो उसका निर्णय निकलता है उसकी वो एनालिसिस करते हैं। So the correct option is option A, one and two only. Understood? कोई doubt? Consider the following statement with respect to Environment Protection Act of 1986. The Act empowers the central government to lay down standards for the quality of the environment. जी हाँ, बिल्कुल सही है। The purpose of this act is to implement the decision of the United Nations Conference on Environment and Development. ये कॉन्फ्रेंस को तो कर रहा है, बट कौन सी conference? So that is human environment. ठीक। The Act also provides for coordination for the activities of various central and state authorities established under the Water Act and Air Act. First and third are right. ठीक. So the correct option is 1 and 3 only. With reference to East India Association, consider the following statement. It was founded by Dadabhai Naoroji in Calcutta. बताइए कैलकाटा के अंदर था ये? आप लोग कमेंट करिए, कैलकाटा ये सही है या गलत है? अच्छा काजल, तो क्या होगा? और कैलकाटा नहीं होगा तो राइट आंसर भी बताइए क्या होना चाहिए।
करेक्ट आंसर होगा London. Aim to organise campaign to promote education, sanitation, ये सब था ही नहीं उसका पर्पस। उसका पर्पस ये था कि जो ब्रिटिश पीपल हैं उनके बीच में एक जो है चीजों को पैदा किया जाए, वहां पे बताया जाए कि किस तरीके की परेशानी हम एज इंडियंस फेस कर रहे हैं, तो उसके रिगार्डिंग ये चीज थी। तो नीदर वन नॉर टू, इसका ऑप्शन क्या आएगा? Correct option D, neither one nor two. With reference to judicial reform in India under colonial rule, consider the following statement. The Cornwallis Code provided for separation of revenue and justice administration. जी हाँ, बिल्कुल सही है, लॉर्ड कॉर्नवालिस ये कोड लेके आए थे। The Charter Act of 1813 led to establishment of court at Calcutta. जी नहीं, रेगुलेटिंग एक्ट 1773 ने एस्टेब्लिश किया था। किसने एस्टेब्लिश किया था? रेगुलेटिंग एक्ट 1773 ने। The first law commission was established under the Charter Act of 1833. जी हाँ, ये चीज सही है, लॉर्ड मैक्यूले जो है उन्होंने हेड किया था और हमको बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लॉज दिए, जैसे कि जैसे कि इंडियन पीनल कोड जो आज तक हमें उसे यूज, हम उसे यूज कर रहे हैं। So the option which is correct is option 1 and 3 only. सही ऑप्शन कौन सा होगा? 1 एंड 3 ऑप्शन जो है वो सही होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 63 बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? बताइए बताइए। इसका करेक्ट आंसर है, चलो एक एक करके देखते हैं कि सबसे पहले कौन सा हुआ। तो सबसे सन्यासी रेबेलियन, फिर कोल रेबेलियन, फिर संथल रेबेलियन, और फिर मुंडा रेबेलियन। तो अगर इसके सीक्वेंस को हम अरेंज करें तो इसका ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट होगा, दैट इज 3 1 2 4। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन समझते हैं। Famous treaty of Sagauli of 1860 16, ये जो है ये ट्रीटी हुई थी किसके बीच में? जो गुरखा है, गुरखा नेपाल के, उनके जो ट्राइबल चीफ है उनके बीच में और ब्रिटिश एम्पायर के बीच में, जिसके थ्रू जो तराई रीजन है वो दे दिया गया ब्रिटिशर्स को। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन क्या आना चाहिए? यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन आएगा Anglo Nepal relations, which Anglo Nepal relation. तो इसको हम क्या मानेंगे? करेक्ट ऑप्शन मानेंगे। 65, with reference to similar deputation consider the following statement. It was deputation sent to Lord Chelmsford before the Montagu Chelmsford reforms of 1919. नहीं, ठीक है, वो मॉर्ले मिंटो था। तो यहां पे किसके सामने भेजी गई? लॉर्ड मिंटो। तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। It express the loyalty to the British ground. जी हाँ, जाके मुस्लिम लीग ने बोला कि हम तो जो है आपके वफादार हैं, बट आप एक काम करें, आप हमें थोड़ी सी क्या है सेपरेट इलेक्टोरेट दे दें, क्योंकि हमारा रिप्रेजेंटेशन कहाँ होगा, हम कहाँ पे जो है हमारी सीट्स लेंगे। तो इसके थ्रू क्या किया, लॉर्ड मिंटो ने बोला जी हाँ बिल्कुल क्यों नहीं, हम तो चाहते ही हैं कि डिवाइड करें और रूल करें, और उन्होंने सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया। So the father of separate electorate Lord Minto. So the correct answer is 2 and 3 only. B option जो है वो करेक्ट आएगा, 2 एंड 3 ओनली। ठीक है, आगे चलते हैं और अगला क्वेश्चन समझने की कोशिश करते हैं। Consider the following leaders of India's freedom struggle. Which of the following above leaders were members of Swaraj Party? इन्होंने फाउंड की थी, ठीक है, जब इलेक्शन लड़ने के लिए बना किया तो ये जो थे ये थे फाउंडर। इनके साथ जुड़े लाला लाजपत राय और Motilal Nehru. So 1, 2 and 4 option A के अंदर दिया गया है 1, 2 and 4। So this is the correct answer. 67, with reference to Chenkurinji sometimes mentioned in the news, consider the following statement. ये जो है इसके पास मेडिसिनल प्रॉपर्टी होती है, ये हमारे ब्लड प्रेशर जो है उसे कम करने के लिए और अर्थराइटिस के लिए जो है इस्तेमाल की जाती है। तो इसका खाली यही पर्पस है। इसके लिए हमारा डायरेक्ट आंसर क्या निकल जाएगा फैक्ट्स के बेसिस पे, option C, that is 3 only.
अगला question, with reference to Bhimrao Ambedkar consider the following statement. Bahishkrit Hitakarini Sabha in 1924, बिल्कुल सही है। He was actually a leader, ठीक है, जो ये चाहता था कि नहीं इनका डेवलपमेंट हो, ना ही सिर्फ इनको क्या चीज दी जाए, इनको वो अलग से नहीं ट्रीट करना चाहते थे, इनको एक एसिमिलेट करना चाहते थे। He demanded separate electorate for the untouchable. जी हाँ, 1930 के अंदर आपको मालूम ही है ये चीज हुई थी, पूना पैक्ट हुआ था। फिर उसके बाद पूना पैक्ट किस किस के बीच में हुआ था, मदन मोहन मालवीय, ठीक है, और डॉक्टर भीमराव आंबेडकर के बीच में हुआ था। महात्मा गांधी अनशन पे बैठ गए थे। तो ये चीज उस समय पे इन्होंने जो है की थी। He was nominated by Indian National Congress. Indian National Congress जानती थी कि अगर, अगर कोई कॉन्स्टिट्यूशन को ढंग से ड्राफ्ट कर सकता है हिंदुस्तान के अंदर उस समय पे, तो वो है doctor Bhimrao Ambedkar. He was intellectual, इतना तगड़ा दिमाग था, इतना बढ़िया नॉलेज था इनके पास, तो he was the best person for this job. तो इसके लिए आंसर आता है 1, 2 एंड 3। कांग्रेस ने उन्हें नॉमिनेट किया कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के अंदर। बताइए कोई डाउट? आगे चलते हैं। Question number 69, consider the following statement. Insurance Regulatory and Development Authority of India IRDAI is a statutory body under jurisdiction of Ministry of Finance. जी हाँ, ये चीज सही है, first option is right. IRDA is a 5 member body, 5 member body नहीं है तो ये यहीं पे गलत हो जाता है। कितने मेंबर है? 10 मेंबर बॉडी है, जिसके अंदर एक कौन हो गया चेयर मेंबर, चेयरमैन, 5 कौन हो गए परमानेंट और 4 हो गए नॉन परमानेंट। ठीक है, सो ऑप्शन ए, ए जो है सिर्फ वही सही है। चलिए, contingent reserve arrangement is a framework offered by BRICS, Brazil, Russia, India, China, South Africa. तो ये जो है इन्होंने ये चीज ऑफर करी है और ये किसके रिगार्डिंग है? तो balance of primate, balance of payment पे अगर प्रेशर पड़ने लगे किसी भी देश को, तो वो इस चीज को जो है इस चीज की मदद ले सकते हैं। ये एक तरीके से इंस्ट्रूमेंट है कि अगर पैसे देने के लिए नहीं है तो लिक्विडिटी नहीं है, उस समय पे ये मदद कर देंगे। तो इसका ऑप्शन आएगा B, BRICS. BRICS is the right option. ठीक है, रामोसाई अपराइजिंग, ठीक है, Ramosai uprising, it was led by Bal, Vasudev Balwant Phadke. बहुत सही आंसर है ये, वासुदेव बलवंत फड़के जो है वो उन्हें लीड कर रहे थे और ये महाराष्ट्र के अंदर पहला एक रिवॉल्यूशनरी मूवमेंट था, ठीक है। एटीन, लाइक हम बोल सकते हैं जब 1880s वाला जो था दौर, उसके दौरान ये काफी ज्यादा एक्टिव थे। तो ये कहां थे? महाराष्ट्र के अंदर एक्टिव थे। दूसरा स्टेटमेंट पढ़ते हैं, Ramosai peasants of Bengal aim to get rid of zamindari and pay direct allegiance to the British crown. जी नहीं, ये बंगाल के अंदर नहीं था, ये कहां पे था? ये था महाराष्ट्र के अंदर, जैसा मैंने आपको पहले बताया। So option A one only is the correct answer, option A इसका आएगा जो कि करेक्ट आंसर होगा। Question number 72, with reference to Mahalwari system consider the following statement. Mahalwari system क्या होता था? एक विलेज को एक यूनिट बता दिया गया, महल, उसको एक यूनिट बता दिया गया रेवेन्यू कलेक्शन के लिए। तो चलिए पढ़ते हैं उसके रिगार्डिंग क्या क्या स्टेटमेंट्स यहाँ पे दिए गए हैं। तो सबसे पहले the statement was introduced in the system was introduced in United Province and Central Province, सही है। Under this system unit for revenue settlement was village, जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। It was hybrid form of zamindari and ryotwari. जब रोयतवारी की बात करते हैं तो डायरेक्टली फार्मर से रेवेन्यू लिया जाता था, और जब हम जमींदारी की बात करते हैं तो एक जो है जमींदार कलेक्ट करता था। तो ये उसका, उसका एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि सेटलमेंट है, उसके बीच का एक हाइब्रिड फंक्शन है ये। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन कौन सा होगा? Option A, that is 1 and 2 only. सही आंसर क्या होगा? 1 एंड 2 ओनली, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं और क्वेश्चन नंबर 72 को समझने की कोशिश करते हैं। With reference to indigo revolt of 1859 and 60, consider the following statement. Awadh was the main centre of revolt. बताइए अवध क्या, क्या अवध मेन सेंटर था या नहीं था? आप लोग मुझे बताइए कि क्या ये स्टेटमेंट सही है कि गलत है, और अगर गलत है तो फिर कौन सा था? तो अवध नहीं था, अवध की जगह कौन सा था? Bengal. Leadership for the movement was provided by well off ryots and petty zamindars. जी हाँ। Deen Bandhu Mitra's play Neel Darpan portrayed the operation of riot by the planters. ये दो स्टेटमेंट काफी सही हैं, तो आंसर क्या होगा? 2 एंड 3 ओनली। आंसर इसका राइट आंसर होगा 2 एंड 3 ओनली।
Kakori, Kakori robbery, Kakur, Kakori near Calcutta, Lucknow के करीब है भाई साहब, कलकत्ता कहां पहुंचा दिया उसको, तो ये गलत हो जाएगा। It was undertaken by H R A, जी हाँ ये चीज सही है, ये चीज सही है। Bhagat Singh and Sukhdev were hanged in the Kakori conspiracy case, जी नहीं इस केस के अंदर नहीं थे। इस केस के अंदर कौन थे? अशफाकुल्ला खान, रामप्रसाद बिस्मिल और उसी के साथ साथ कौन? राजेंद्र लहरी, ये जो है ये इसके अंदर थे। उसी के अलावा 17 जो लोग हैं उन्हें जो है उनको, अ, डिटेंशन में रखा गया, उनको इम्प्रिजनमेंट दे दी गई। हैंग किन्हें किया गया? 3 को किया गया। तो इसके अंदर करेक्ट आंसर कौन सा होगा? तो करेक्ट आंसर होगा only 2। Question number 75, will, William Wedderburn was the first British president of INC. नहीं, जॉर्ज यूले। कौन थे? जॉर्ज यूले थे, तो ये तो गलत हो गया। Bal Gangadhar Tilak never presided a session of INC. जी हाँ ये सही है। बाल गंगाधर तिलक जो इतने इंपॉर्टेंट लीडर रहे हमारे इंडियन नेशनल मूवमेंट के, उसको इंडियन नेशनल कांग्रेसी, कांग्रेस के अंदर कभी भी लीडरशिप का अधिकार नहीं दिया गया। The only session presided by Mahatma Gandhi was the Belgaum session of 1924. This statement is also right. Sarojini Naidu was the first woman president of Indian National Congress. जी नहीं, ये गलत हो जाएगा। अगर इसी को रिफ्रेम करके ऐसा बोला जाए that Sarojini Naidu was the first Indian woman president of Indian National Congress, तो वो स्टेटमेंट सही हो जाएगा। फर्स्ट कौन थे? तो फर्स्ट थे एनी बेसेंट। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा? यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा 2 एंड 3 ओनली। 4 में से सिर्फ 2 सही हैं और वो कौन से हैं? 2 and 3। Understood? Question number 76, with reference to Ibert controversy consider the following statement. ठीक है, it proposed to give Indian district district magistrate the power to try European offenders in presidency town. जी नहीं, प्रेसिडेंसी टाउन्स में ऑलरेडी था, वो तो पावर उनके पास पहले से ही थी। मोफुसिल that is small towns, उसके रिगार्डिंग भी यहाँ पे चीजें ला दी गई। It took place during the tenure of Lord Ripon, ये भी सही है। The bill was withdrawn and substituted with a bill which provided a provision for tribal trial by mixed jury in such cases involving European offender. जी हाँ, क्योंकि इसका अपोजिशन हुआ कि ऐसा कैसे कर सकते हैं, तो लॉर्ड रिपन ने इसे वापस उठा लिया, वापस इसे अपनी तरफ ले लिया और इसके रिगार्डिंग एक छोटा सा मतलब बोल सकते हैं लॉलीपॉप दे दी एक तरीके से। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? 2 and 3। Right answer will be C, 2 and 3।
अगला समझते हैं, consider the following statement regarding Islamic reform movements during nineteen century in British India. Ahmadiyya movement had progressive outlook. जी नहीं है, यहीं पे गलत हो जाता है। अहमदिया मूवमेंट का कभी भी प्रोग्रेसिव आउटलुक नहीं था regarding polygamy, veiling of women, classical rules of divorce नहीं, तो ये वाला तो क्या हो गया, गलत हो गया। Deoband movement aimed at propagating the pure teachings of Quran and Hadiths among the Muslims. So this statement is right. Which of the following statement is not correct? यहाँ पे बहुत बच्चों ने गलती की होगी, पूरा स्टेटमेंट पढ़ें, ध्यान से देखेंगे क्या चीज पूछी गई है। तो not correct के अंदर आएगा one only. Consider the following statement about treaty of Allahabad. Treaty of Allahabad कब हुई? बैटल ऑफ बक्सर के बाद 1765। वहां पे क्या क्या चीजें हुई वो देखते हैं। सबसे पहला तो हमारा भारत का जो बादशाह था वो हार गया एक कंपनी के सामने, और ये चीज हमारे लिए बहुत ही ज्यादा शर्मनाक रही। उसके बाद क्या क्या डेवलपमेंट हुए उसके रिगार्डिंग यहाँ दो स्टेटमेंट दिए हैं, उसको समझने की कोशिश करते हैं। Nawab Sujauddaulah agreed to surrender Allahabad and Kara to emperor Shah Alam two. जी हाँ, बिल्कुल सही है, ये चीज सही है। Shah Alam two agreed to sign issue farman granting Diwani rights of Bengal, Bihar and Orissa. This statement is also right. So both option one and two are correct. Both option one and two are correct. तो यहाँ पे दोनों करेक्ट हो जाते हैं। Question number 79, consider the following statement regarding Jyotirao Govindrao Phule. Mahatma Jyotiba Phule, he founded Satyashodhak Samaj, this is right. He was critical of Congress for its neglect of weaker section and lower caste. उनका मानना यही था कि अंग्रेज चले जाएंगे तो भी क्या फर्क पड़ने वाला है, हमारी स्थिति तो वैसी ही रहने वाली, जो अनटचेबल्स हैं उनकी स्थिति वैसे ही रहने वाली है, जो अपर कास्ट है वो डोमिनेट करने लगेगी, कांग्रेस चला जाएगा तो। He was given title of Mahatma by M G Ranade. जी नहीं, ये तो इनके आइडियाज में ज्यादा बिलीव भी नहीं रखते थे, एक दूसरे एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि हेल्थी क्रिटिसिज्म करते रहते थे। तो यहाँ पे ये चीज है कि इनको टाइटल किसने दिया महात्मा का, तो महात्मा का टाइटल इन्होंने इनको दिया कृष्णा, कृष्णा जी राव विठल, विठल राव कृष्णा जी, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन कौन से करेक्ट होंगे, option one and two will be the correct option, one and two will be the correct option. European context, where did the Dutch establish their first factory? Masulipatnam, बहुत आसान है, मसूलीपट्टनम में कब? 1602 के अंदर, ठीक। फैक्चुअल है, ठीक, फैक्चुअल है, किसने किया था? मसूलीपट्टनम में डच ने 1602 में। With reference to British East India Company, which of the following events happened the earliest? East India Company got the golden farman from the Sultan of Golconda. Sir Thomas Roe, the ambassador of King James I, arrived at Jahangir's court. A permanent factory of East India Company is established at Surat. The East India Company established its first factory in the south in Masulipatnam. इसका उत्तर बताइए, मेरे को मालूम है बहुत लोगों ने इसका उत्तर जो है बी टिक किया होगा, बट बी इसका राइट ऑप्शन नहीं है, ऑप्शन है सी इसका राइट ऑप्शन। क्यों कह रहा हूं? क्योंकि ये 1615 के करीब हुआ था और ये 1613 के करीब हुआ था, तो यहाँ पे ऑप्शन जो है वो सी आ जाएगा। पहले परमानेंट फैक्ट्री बनी और उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद वो लोग जहांगीर के कोर्ट में गए। अंडरस्टूड? आगे चलते हैं और अगले क्वेश्चन को समझने की कोशिश करते हैं। Which of the following statement are correct with respect to the religious principles of Arya Samaj? Arya Samaj में से इनमें से कौन से रिलीजियस प्रिंसिपल जो हैं जुड़े हुए हैं? It accepted the authority of later Hindu scriptures like Puranas. जी नहीं, पुरानास में तो वो विश्वास रखते ही नहीं थे। उनका क्या एम एंड ऑब्जेक्टिव क्या था? बैक टू वेदास, वापिस वेदास की तरफ चलते हैं। उन्होंने जो आइडियोलॉजी दी है उसे फॉलो करते हैं। It supported idolatry and polytheism in the Hinduism society. नहीं, उसको भी उन्होंने रिजेक्ट किया, उसके अंदर वो नहीं मानते थे। It subscribe to Vedic notion of four varna system. वर्ण सिस्टम कौन कौन से हो गए? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। अब ये जो वर्ण व्यवस्था वेद के अंदर बताई गई, वेदास के अंदर बताई गई, वो आज जैसी हम देख पा रहे हैं वैसी नहीं है। आज के समय में इसे बर्थ के बेसिस पे कर दिया गया है, बट उस समय पे बर्थ के बेसिस पे नहीं हुआ करता था। उस समय पे किसके बेसिस पे हुआ करता था? तो उस समय पे हुआ करता था on the basis of occupation. For example, अगर कोई इंसान सोल्जर है, कोई लड़ने जा रहा है तो वो क्षत्रिय कहलाएगा, कोई इंसान ट्रेड कर रहा है तो वो वैश्य कहलाएगा, और कोई जो है अपने खेती बाड़ी का काम कर रहा है तो वो शूद्राज कहलाएगा। तो जो है ऑक्यूपेशन आपका, उसके हिसाब से आपकी जो है कास्ट तय होगी, आपका वर्ण तय होगा। It accepted that the physical world is an illusion maya. जी नहीं, ये इस फिलोसॉफी को नहीं मानते थे। इनका मानना था कि तीन तरीके की जो चीजें हैं, गॉड, सोल और प्रकृति, तीनों की अपनी एक स्पेशल एग्जिस्टेंस है, तीनों की अपनी खुद की एक एग्जिस्टेंस है। तो ये इस चीज में बिलीव नहीं रखते थे। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा three only, only three. Consider the following statement regarding Paika rebellion of 1870. It was led by Bakshi Jagabandhu. जी हाँ, बिल्कुल सही है। Intervention of the British in Paika's religious affairs and rituals was main cause of it. नहीं, ये नहीं था। पहली चीज तो वो क्या करते थे, ये यूज करते थे करेंसी के लिए शेल्स को, वो बंद कर दिया, सॉल्ट टैक्स बढ़ा दिया, सॉल्ट टैक्स इन्होंने इंक्रीज कर दिया, और उसी के साथ साथ एक और चीज, ये अब क्या मांगने लग गए, टैक्स इन सिल्वर, सिल्वर के अंदर टैक्स दो। उनके बेचारों के पास कहां से सिल्वर आने वाला था।
ठीक है, तो ये कुछ डिमांड्स थी इनकी जिनकी वजह से ये हुआ। तो इसका भी करेक्ट ऑप्शन क्या आएगा? Option A, one only. So one only will be the right option over here. Understood? Which of the following Governor Generals of India is known as the liberator of Indian press? Charles Metcalfe. इन्होंने 1823 का जो ऑर्डिनेंस है उसे रिपील कर दिया था। 1823 में ऑर्डिनेंस आया जॉन एडम्स की तरफ से, जो ये कहते थे कि साहब अब आपको अगर लोकल लैंग्वेज में कुछ भी प्रिंट करना है तो उसके लिए लाइसेंस लेना पड़ेगा, तो एक लिमिटेशन डाल दी बहुत भयंकर, तो उसको जो है इन्होंने आते ही हटा दिया, इसलिए इनको माना गया लिबरेटर ऑफ इंडियन प्रेस। इनको क्या माना गया? Liberator of Indian press. आपको ये चीज क्लियर हो गई होगी। आगे चलते हैं और समझते हैं ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स। तो ये किसने दिया? ये इन्होंने दिया, the Economist Intelligence Unit EIU। और इसको टॉप किसने किया? तो इसको टॉप किया वियना ने। वियना कंट्री जो है उसने इसको टॉप किया है। तो इसका आंसर क्या रहने वाला है? D will be the right option. Question number 86, consider the following statement with respect to the Forest Conservation Rules 2022, which of the following notified recently? ठीक है, the rules mandated the requirement of attaining a Gram Sabha NOC before diverting forest land for a project. Gram Sabha की एनओसी लेने का कहीं पे भी प्रावधान नहीं बताया गया है, कहीं पे भी डिटेल नहीं बताई गई, तो ये अपने आप में पहला गलत हो जाता है। It sets up an advisory committee and screening committee at state and union territory. Advisory committee जो है वो रीजनल लेवल पे है, ठीक है, वो स्टेट लेवल पे नहीं है, बाकी का सही है, बट स्टेटमेंट अपने आप में गलत हो गया। States are given the responsibility of settling forest right of forest dwellers. जी हाँ, बिल्कुल सही है। तो इसके अंदर करेक्ट ऑप्शन हमारा हो जाता है option 3। Option 3 will be the right option. I S forty M seen in the news recently, ये किसके रिगार्डिंग है? तो ये स्पेस डेब्रीज के रिगार्डिंग है। और बेसिकली इसका जो पूरा प्राइम ऑब्जेक्टिव है इस, इस मैकेनिज्म का, वो ये है कि किस तरीके से स्पेस को सेव किया जाए रिसर्च के लिए, किस तरीके से जो हमारे प्रोजेक्ट्स जा रहे हैं, जो हम तरीके के जो बोल रहे हैं रिसर्च प्रोजेक्ट्स ले रहे हैं, उनको सेव किस तरीके से रखा जाए, उसमें हमारी कोई भी तरीके की हानि ना हो, उसको किस तरीके से सुनिश्चित किया जाए, इसके लिए ये चीज जो है सामने रखी गई। ठीक है, I hope आपको ये चीज क्लियर हो गई होगी। Namsai declaration signed recently is related to counter insurgency, disaster resilient infrastructure, border disputes and wildlife trafficking. जी नहीं, ये है बॉर्डर डिस्प्यूट के बारे में। आप कौन से देश के बीच में आप पूछेंगे तो यहाँ पे देश नहीं है, यहाँ पे है आसाम एंड अरुणाचल प्रदेश। कौन से दो जो हैं, स्टेट हैं, तो आसाम और अरुणाचल प्रदेश, जिसके कहां पे डील हुई, ये यहाँ पे नामसाई वाली जगह पे दोनों चीफ मिनिस्टर मिले और इन्होंने जो है कॉन्फ्लिक्टिंग एरिया जो है बॉर्डर डिस्प्यूट्स जो पहले 123 विलेजेस हुआ करते थे उसे घटा के कितना कर दिया, उसे घटा के 86 विलेजेस। मतलब अब ऊपर के जो विलेजेस इसमें से कम हो गए उनके ऊपर से इन्होंने डिस्प्यूट्स खत्म कर दिए। ठीक है, तो ये बॉर्डर डिस्प्यूट के रिगार्डिंग है, इस चीज का आपको ध्यान देना है। Consider the following statement about the Charter Act of 1813. The act for the first time allowed all British subjects to trade with uh, China. जी नहीं, ये चीज गलत है, क्योंकि इसके दौरान हुआ क्या था 1813 में कि डील तो कर रहे थे वो इंडिया के साथ, उनकी मोनोपोली थी, ब्रिटिशर जो कंपनी थी वो इंडिया के साथ मोनोपोली के साथ कर सकता है, बट यहाँ पे चाइना के साथ उसकी मोनोपोली एक्सटेंड कर दी गई और इंडिया के अंदर उसकी मोनोपोली खत्म कर दी गई। तो ट्रेड तो पहले से भी वो कर ही रहे थे, तो ऐसी बात नहीं है। It followed a policy of non interference in the religious affairs. जी नहीं, ऐसा नहीं है, 1813 की बात है, 1857 की क्रांति के बाद इन्होंने नॉन इंटरवेंशन की पॉलिसी लाई, तब तक ये इंटरवीन करने वाले थे और इस समय पे अलाउ किया गया क्रिश्चियन मिशनरीज को कि वो इंडिया के अंदर आ सकती हैं, अपने धर्म का प्रचार कर सकती हैं। तो जब क्रिश्चियन मिशनरीज आए वो भी एक रीजन बना रिवोल्ट का, ये आप सब लोग जानते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन जो करेक्ट होगा वो कौन सा होगा, neither one nor two. So the correct option will be neither one nor two. ठीक है। Which of the following statement is not correct about the Vernacular Press Act 1878? The magistrate action was final and the vernacular press had no right of appeal to the counter to court of law. Correct. सही है। It prohibited vernacular press to publish anything which might rouse feelings of antipathy between person of different race, caste and religion. ये चीज भी सही है। The magistrate was authorized to deposit a security which could be confiscated if printing printer violated the bond. ये भी सही है। It was repealed by the India, the Indian Press Act uh, 1910. जी नहीं, 1910 नहीं, इसको रिपील कर दिया गया था 1882 के अंदर ही, चार साल बाद ही इस चीज को रिपील कर दिया गया था। तो ये चीज गलत हो जाती है, राइट। इसके अंदर हमारा ऑप्शन जो नहीं है करेक्ट वो कौन सा होगा, तो वो करेक्ट नहीं है वो होगा ऑप्शन डी। तो इसका राइट आंसर हमारा होगा option D.
91, doctrine of lapse, Lord Dalhousie की डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। बहुत बार क्या है, हम बोलते हैं कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स पे लॉर्ड डलहौसी का बहुत ज्यादा नाम आ जाता है, बट इसके पीछे एक बोल सकते हैं कि एक को, को इंसिडेंट ये था कि उस समय पे जब लॉर्ड डलहौसी यहाँ पे काम कर रहे थे, उसी समय पे बहुत सारे राजा महाराजा ऐसे थे जिनका कोई खुद का एक जो है उत्तराधिकारी नहीं था और उन्होंने अडॉप्ट किया था। तो ये चीज यहाँ पे बताई गई है। उदयपुर, झांसी, संबलपुर, नागपुर, चारों के चारों स्टेट थे जिसको लॉर्ड डलहौसी ने under doctrine of lapse. Doctrine of lapse ये कहती है कि अगर आपका, आपका कोई वंशज नहीं है, ठीक है, और आप किसी को अडॉप्ट कर रहे हैं तो वो आपकी पर्सनल प्रॉपर्टी का तो अधिकारी हो सकता है, जो भी उस राजा की पर्सनल प्रॉपर्टी है वो तो उसकी हो सकती है, बट जो पूरा रा-, राज सिंहासन है, मतलब पूरा स्टेट जो है वो उसका नहीं होगा। उसके ऊपर डिसीजन कौन लेगा, तो ब्रिटिश एम्पायर उसके ऊपर डिसीजन लेगा। सो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन कौन से आएंगे, C, 1, 2, 3 and 4। 92, the general Stri Dharma which tried to escape Indian movement, Indian women's right movement in early 20th century was published by Women's Indian Association. Women's Indian Association, that is between 1918 to 1936. ठीक है, ये इस दौरान जो है इन्होंने इस चीज को पब्लिश किया, ये चीज सामने रखी। आगे चलते हैं और अगले क्वेश्चन की तरफ समझते हैं। Consider the following statement about various committees established during the British period. Sir Sidney Rowlatt Committee 1918 recommended severe restriction on the freedom of press. ये सही है, आपको मालूम ही है, रोलेट एक्ट पास हुआ था। The Press Act of 1908 and 1910 were repealed on the recommendation of Press Committee under the chairmanship of Sir Tej Bahadur Sapru. This is also the correct fact. The Press Inquiry Committee was set up in March 1947 to examine press laws in India in the light of fundamental rights formulated by Constituent Assembly. जी हाँ, ये भी सही है। अब हम इंडिया जो है आज़ाद हो चुका था, तो अब जानने की ये ज़रूरत थी कि आज़ादी के बाद किस तरीके से प्रेस के जो लॉज हैं, रेगुलेशन है, राइट्स हैं, उसे इंप्लीमेंट कराया जाएगा। So the correct option will be option 1, 2 and 3। तीनों ऑप्शन जो हैं वो सही हैं, अपने आप में right. Question number 94, which of the following statement is not correct with respect to Ryotwari system? The fields were surveyed before the revenue assessment was made. ठीक, every register holder of land right to mortgage or sell the land. ठीक है, दोनों ऑप्शन राइट है। Tenancy decrease drastically in South India after the introduction of Ryotwari system. ये गलत हो जाता है। अब आप बोलेंगे कि सर रैयतवारी है तो वहां पे तो ज्यादा अधिकार मिला है, तो ऐसे कैसे? तो आप ये चीज समझिए कि जैसे ही रैयतवारी सेटलमेंट आया, लैंड की कीमत बढ़ गई, लैंड की कीमत बढ़ने लग गई, तो जो लैंड लॉर्ड्स हुआ करते थे उनकी जो पावर है वो कम हो गई, जो उसको टिल कर रहा है उसके पास ज्यादा पावर आ गई, ऑर्गेनिकली टेनेंसी नीचे जानी चाहिए थी। बट हुआ क्या, जैसे लैंड की वैल्यू ज्यादा बढ़ी, जो, अ, मनी लेंडर्स थे वो लैंड के ऊपर क्या देने लग गए, पैसा देने लग गए एक हाई इंटरेस्ट रेट पे, और उसे चुका नहीं पाते थे, जो भी फार्मर्स हैं वो उसे चुका नहीं पाते थे। तो अल्टीमेटली क्या होता था कि वो लैंड को अपने कब्जे में ले लेते थे। अब मनी लेंडर्स जो है ऑब्वियसली कास्ट रिस्ट्रिक्शन की वजह से कभी भी जो है खेती बाड़ी खुद नहीं कर सकते थे, तो इसके लिए उन्होंने क्या किया, वापस टेनेंट्स हायर करना चालू किया और उनको वो चीज देने लग गए। सो ऑप्शन यहाँ पे C will be the right option. The land revenue settlement is directly made with the cultivators, ये भी सही है। तो करेक्ट कौन सा नहीं है, option C is not correct over here. Understood. Question number 95, in the context of political development in pre Congress era consider the following statement. The East India Organisation was organised by Dadabhai Naoroji in Seattle. अरे भाई साहब नहीं, लंदन, ठीक है, तो ये पहला गलत हो जाता है। दूसरा, पूर्ण पूना सार्वजनिक सभा was reformed after the merger of Land Holders Association and Bengal British India Society. जी नहीं, ये नहीं है, इसकी एग्जिस्टेंस ही अलग थी, पूना सार्वजनिक सभा की एग्जिस्टेंस ही अलग थी। अब रही बात थर्ड की, Gajula Lakshmi Narasu Chetty led to the formation of Madras Native Association. जी हाँ, ये मद्रास के अंदर जो है 1852 के करीब बना हुआ एक एसोसिएशन था, जो एक्चुअली वहां पे इन चीजों की बात करता था कि अगर ब्रिटिशर्स आपका एक्सप्लॉइटेशन कर रहे हैं तो उनके खिलाफ हमें रेजिस्ट करना है। और बहुत बार ये एसोसिएशन और क्रिश्चियन मशीनरीज अपने सामने आ जाती थी क्योंकि दोनों के ऑब्जेक्टिव्स अलग-अलग हुआ करते थे। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है ओनली 3। बट अगर आपको ओनली 3 वैसे भी नहीं समझ आ रहा है तो आप ये चीज देख लीजिए कि फर्स्ट और 2 तो हमने गलत साबित कर दिया, फर्स्ट और सेकंड, तो यहाँ फर्स्ट है और सेकंड है ये गलत हो जाएगा, यहाँ फर्स्ट है ये गलत हो जाएगा, यहाँ सेकंड है ये गलत हो जाएगा। तो एलिमिनेशन मेथड से भी हम डायरेक्टली हमारे क्वेश्चन की तरफ पहुंच सकते हैं, डायरेक्टली हमारे आंसर की तरफ पहुंच सकते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 96 की तरफ कि क्वेश्चन नंबर 96 क्या कहता है। Which of the following statement is correct about the Indian Council Act of 1861? Indian Council Act of 1861 क्या कहता है? Restored legislative power to Bombay and Madras Presidency. जी हाँ, ये सही है। जब हम क्राउन रूल की बात करते हैं तो उसने पावर को डिसेंट्रलाइज करना वापस चालू कर दिया, उसने वापस पावर जो है देना चालू कर दिया। और जब हम बात करते हैं कंपनी रूल की तो वो पावर को एक जगह बंगाल की तरफ सेंट्रलाइज कर रहे थे। तो जब भी हमने देखा कि आफ्टर 1857 क्राउन ने अपने पास ली चीजें तो पावर रिस्टोर करना चालू कर दिया। It provided for the establishment of new legislative council for Bengal, North West Frontier Province and Punjab. This statement is also correct. It empowered the council to discuss the financial matters and budget. जी नहीं, ये बिल्कुल भी गलत है। हमारे पास बजट को डिस्कस करने का, चीजों के ऊपर बहस करने का, कोई भी तरीके का मोशन पास करने का जो राइट था, जो अधिकार था, जो पावर थी, वो बहुत बाद में जाके आई। So statement third is wrong. Option 1 and 2 only. सही ऑप्शन क्या होगा? Option 1 and 2 only.
Question number 97, which of the following is not correct with respect to Singh Sabha movement? It countered the conversion by Christian missionaries as well as Hindu revivalist. This is right. A network of Khalsa schools and colleges were opened throughout the Punjab. ये चीज भी सही है। It rejected modern Western education. जी नहीं, इन्होंने मॉडर्न वेस्टर्न एजुकेशन को रिजेक्ट नहीं किया, रादर इनका कहना यह था कि हमारे बच्चों को भी जो है एजुकेशन मिलना चाहिए, उनको भी वेस्टर्न जो चीजें हैं उनका ज्ञान होना चाहिए। So this statement will be the correct answer for this. The Akali movement was an offshoot of Singh Sabha movement to liberate Sikh gurudwaras from the control of corrupt mahants. जी हाँ, हिंदू महंत जो थे उनसे लिबरलाइज करवाने के लिए ये चीज सामने रखी गई। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option C. Consider the following statement regarding South India Liberal Federation formed in 1960. It criticized Congress, dubbing it as Brahmin dominated organization. जी हाँ, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। It supported the home rule movement. नहीं, होम रूल मूवमेंट जो चालू किया था एनी बेसेंट ने, उसको इन्होंने सपोर्ट नहीं किया था, क्योंकि एनी बेसेंट ने साउथ के अंदर बहुत सारे ब्राह्मण लीडर्स का सपोर्ट लिया था, इसके लिए ये उसके भी अगेंस्ट में हो गए। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? करेक्ट ऑप्शन होगा वन ओनली। इसका राइट ऑप्शन होगा वन ओनली। आई होप आपको ये चीज समझ आ गई होगी। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अपने लास्ट दो क्वेश्चन बाकी रह गए अब तो सिर्फ। Which of the following statement is not correct regarding the provision of Regulating Act of 1773? The act brought the affair of the company under the control of British Parliament. ठीक। A council of 10 members was appointed to assist the Governor General. यहीं पे चीज गलत हो जाती है, 10 मेंबर्स नहीं थे, 4 मेंबर्स थे। कितने मेंबर्स थे? 4 मेंबर्स थे। ठीक है। The Governor General in Council was made supreme over the presidencies in matter of war and peace. मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो पावर को कॉन्सेंट्रेट करने की कोशिश की गई थी वो किस दौरान की गई थी? कंपनी रूल के दौरान की गई थी। The act prevented the servant of company from receiving any gift. जी हाँ, तो ये ए, सी और डी सही है, राइट है, नॉट करेक्ट में आएगा ऑप्शन बी हमारा। अंडरस्टूड? क्लियर? चलिए आगे चलते हैं और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं। Which of the following is not correct about the foreign policy of Lord Curzon? He wanted to establish a British sphere of influence over Persian Gulf and Sistan, right? He sent young husband mission to Tibet, ये भी सही है। He rejected the realistic and common sense policy for Afghanistan. जी नहीं, उसने एक्सेप्ट किया था, rather he accepted तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा, नॉट करेक्ट वाला आंसर होगा, वो होगा सी। तो हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा सी यहाँ पे, ठीक है। He followed a policy of military concentration and tribal conciliation in place of expression towards Northwest Frontier Province. This is also right. तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या होने वाला है? यहाँ पे हमारा राइट आंसर होने वाला है सी। आई होप आपको आज का डिस्कशन सही लगा होगा, आपको मजा आया होगा, चीजें सीखने के लिए मिली होगी और आपने ये भी जाना होगा कि किस तरीके से कौन से क्वेश्चन को कैसे हैंडल करना है। तो हमारे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much for watching. चलिए मिलते हैं अगले डिस्कशन में। और हर एक संडे हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं पूरे वीकली करंट अफेयर्स, ठीक है। तो संडे की क्लास में भी मैं आपसे अपेक्षा रखता हूं कि आप जुड़ेंगे, जिसके अंदर पूरे वीक के करंट अफेयर्स को हम डिस्कस करने वाले हैं। सुबह शार्प ग्यारह बजे मैं आपके सामने आ जाऊंगा, सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। So thank you very much, please take care.